अस्सलाम वालेकुम। दुरूद शरीफ पढ़ लें। अच्छा टॉपिक तो बगैर बहुत गहरा है और इस पर जितना भी बोला जाए टाइम कम होता है, फिर भी कोशिश करूँगा कि मैं कम वक्त में मैसेज पहुँचा दूँ। काफ़ी हद तक सेंसर्ड वर्ड्स ही यूज़ करूँगा, कोशिश पूरी करूँगा। अल्लाह ताला ने ना इंसान, जो इस दुनिया में हम इंसान हैं, दो चीज़ों का मिक्सचर बनाया हुआ है। एक जिस्म है और एक इसमें रूह है। जिस्म मिट्टी से बना हुआ है और उस जिस्म की भी अपनी ज़रूरियात हैं, और एक रूह है जो अल्लाह की तरफ से फूंकी हुई है, जिसकी हकीकत अल्लाह ही जानता है। तो जो कल को आप समझ लीजिए कि जिस्म है वो एक हार्डवेयर है और जिसके अंदर सॉफ्टवेयर है वो रूह है। अच्छाइयाँ, बुराइयाँ, गुनाह, सवाब, ये रूह के एक्शंस पे ही हैं। हाँ, वो रूह एक्शंस कर जिस्म को इस्तेमाल करके रही होती है। जैसे अगर मैंने कोई गुनाह करना है तो ये फ़ैसला मेरी रूह का है। हाँ, हो वो जिस्म इस्तेमाल करके रहा होगा। अगर किसी शख्स को कत्ल करना है तो ये मेरी रूह का फ़ैसला है, क्योंकि रूह जब तक है जिस्म के साथ तो इंसान चल फिर रहा है। जब रूह का ताल्लुक़ ख़त्म हो गया तो बस फिर वो बॉडी ख़त्म है, बेकार है। जो जिस्म है इसकी बहुत सारी ज़रूरियात हैं। जैसे अगर एक लिस्ट बनाएं तो एक जिस्म की क्या क्या ज़रूरियात होती होंगी पैदाइश से लेके बुढ़ापे तक। खुराक, खुराक, अच्छा ठीक है, और हैं कपड़े, ठीक है, वो नहीं मुझे ज़रूरत अभी लिखने की। और अच्छा, खुराक में मैं खाना पीना सब शामिल कर रहा हूँ। अच्छा जी, और क्या बोला? नींद, नींद ये ज़रूरत है जिस्म की। सुकून, अच्छा ठीक है, और और
ये ये जिस्म
देखें, इंसान की सेक्सुअल नीड्स हैं, बिल्कुल हैं। मैं इस वक्त ऑर्डर से बात कर रहा हूँ। इंसान की सेक्सुअल नीड्स हैं, अच्छा, और पेशाब पखाना, पाखाना होता है, और हम्म वो तो खैर बीमारी होगी तो फिर ना।
इलाज
चले मैं इन चार पे फ़िलहाल बात कर रहा हूँ, मैं फ़िलहाल अभी इन चार पे बात करना चाह रहा था। और जिनसी ज़रूरियात, सेक्सुअल नीड्स, जी अगर एक ग्राफ के हिसाब से देखें, पैदाइश से लेके बुढ़ापे तक, वफ़ात तक, अगर एक टाइमलाइन में ड्रॉ करूं तो जो खाने पीने की नीड्स हैं वो स्टेबल रहेंगी, बढ़ेंगी, कम होंगी?
पहले पहले बढ़ेंगे फिर कम फिर कम हो जाएंगे।
बढ़ेंगी, कम होंगी, नीड्स बढ़ेंगी फिर कम होंगी। अच्छा, वो ज़रूरी नहीं कि ग्राफ की शक्ल पर परफेक्ट बना पाऊँ, ये ऐसे भी हो सकता है, फिर ऐसे भी हो सकता है, लेकिन बढ़ना है फिर डाउन होना है। बूढ़े लोगों को ज़्यादा नहीं खुराक चाहिए, नींद बिल्कुल पहले बहुत ज़्यादा होती है, फिर कम होना शुरू हो जाती है, फिर उसके बाद फिर ज़्यादा होती है, फिर नीचे हो जाएगी।
पहले ज़्यादा होगी फिर कम होगी फिर ज़्यादा होगी।
अच्छा जी, सेक्सुअल नीड्स बचपन में तो है ही नहीं ना, मतलब बलूगत से पहले तो नहीं है, फिर बलूगत के बाद मतलब एकदम से शूट अप करेंगे, पीक से शुरू होंगी, और वो पीक रहते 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 फिर एंड पे जाके ये कम होने लग जाएंगी। मैंने जगह तकरीबन बराबर बराबर ही रखी है, लेकिन फिर इसमें एक और बात करता हूँ। ये तो आप समझ लीजिए कि स्टेबल ही है, ये स्टेबल है। ये जिस्म की ज़रूरतें हैं, ये हकीकत है, इसमें कोई इनकार नहीं है। ये गंदी बात है, गलाज़त के एतबार से गंदगी है ना। क्या बड़े पेशाब पखाना नहीं करते होंगे? करते होंगे। किसी बड़े को कोई कहता होगा यार इतने बड़े हो गए तुम, तुम्हें शर्म नहीं आती, इतने बड़े हो गए तुम <laughs> अभी तक पेशाब पखाना करते हो। ये बात सही है? नहीं भाई, क्या बड़ों का जिस्म नहीं है क्या? नेचुरल प्रोसेस है, करते होंगे।
खाना पीना, बड़े हो गए यार, शर्म किया करो, अभी भी खाए जा रहे हो। चलो बच्चे थे तो चलो और बात थी, वो बड़े हो गए भाई, खाना ही खाए जा रहे हैं। तो ये सही है बात? नहीं। नींद है, इसमें कोई शर्माने वाली बात कि ज़रूरत है, कोई इतने बड़े हो गए, अभी तक सोते हो तो बच्चे थे तो सोते थे, अभी भी सोते हो तुम। इसी तरह जो इंसान की सेक्सुअल नीड्स है ना, ये एक हकीकत है। लेकिन चूँकि इनका इजहार खुले आम मुनासिब नहीं होता, इसलिए इसके बारे में बात करना, समझाना थोड़ा सा ज़रा इसमें हया वाली एलिमेंट आना शुरू हो जाता है। क्योंकि इन नीड्स को पूरा करने के लिए बहुत सारी जो लिमिट्स हैं वो क्रॉस हो रही होती हैं। इंसान बेलिबास होगा और बहुत सारे एक्शन इन्वॉल्व होंगे। मैं बड़ों से बात कर रहा हूँ, ओके, हम बड़ों से बड़ों से बात कर रहे हैं इस वक्त। ये जो पेशाब पखाना है, जिस जगह पर ये किया जाएगा, अगर ऑर्गेनाइज ना किया जाए, यानी अगर ऐसा कर लिया जाए कि जब जहाँ ज़रूरत पेश आई वहीं ज़रूरत पूरी कर ली, तो इससे खराबियाँ क्या होंगी? गंदगी फैलेगी, तो फैलती रहे। हाँ जी। अच्छा, मैं अभी इस वक्त ना जिस्मानी ज़रूरत की बात कर रहा हूँ। इस वक्त मैं ये बात नहीं कर रहा कि वो तहारत नहीं होगी फिर नमाज कैसे पढ़ेंगे, ठीक है, मैं अभी जिस्मानी ज़रूरत की बात कर रहा हूँ। अगर पेशाब पखाना जो कि जिस्म की एक ज़रूरत है, तो जब ज़रूरत जहाँ पेश आए वहाँ कर ले, क्या हर्ज है इसमें, क्या खराबियाँ होंगी? थोड़ा ब्रॉडर एस्पेक्ट में भी देखें, गंदगी फैलेगी, बदबू होगी, और हर कोई अगर इसके लिए खुला छोड़ दिया जाए तो हर कोई जहाँ मर्जी दिल करेगा, बेशक दीवार पे लिखा होगा वो देखो गधे का बच्चा पेशाब कर रहा है <laughs> देखा ना, बड़ा बड़ा दीवारों पे लिखा होता है। तो अगर पेशाब पखाना जो कि जिस्म की जरूरत है, अगर ये किसी भी जगह जब भी जरूरत पड़ी कर दिया जाएगा, तो इससे खराबियां क्या क्या होंगी? सिर्फ और सिर्फ उस इंडिविजुअल की जिंदगी पे इफेक्ट आएगा, पूरे माशरे पे इफेक्ट आएगा। एक तो हर कोई जहां दिल करेगा वहां करना शुरू हो जाएगा, और दूसरा जो साफ रहना भी चाह रहा था, चलते फिरते गंदगी बदबू, गंदगी फैलेगी तो बीमारियां फैलेगी, पूरे आबो हवा फिजा खराब होने लग जाएगी, ताफुन उठना शुरू हो जाएगा, बीमारियां आनी शुरू हो जाएंगी, इंसान मिजाजन गंदा होना शुरू हो जाएगा। आप इस चीज़ को ऑब्जर्व करके देखिएगा कि जब नहा के साफ सुथरे होके कहीं जाने के लिए तैयारी हो रही है, नहाए धोए हुए हैं, उस वक्त की कैफियत और नहाने से जस्ट पहले जब मैले हैं, खेल के आए हैं, पसीना, गंदगी, मैल, इन दोनों कैफियत में फ़र्क होता है। यानी मैं इसको एक्सप्लेन शायद नहीं कर पाऊंगा, लेकिन अपनी पर्सनैलिटी में फ़र्क महसूस हो रहा होता है। जब नहा धो के साफ सुथरे हो जाते हैं तो अच्छा महसूस हो रहा होता है, और जब गंदे होते हैं तो फिर, हाँ एक और बात, जब नहा धो के साफ सुथरे होते हैं तो कोशिश करते हैं कि अब कोई गंदा काम ना हो जाए, मट्टी ना लग जाए, कपड़े ना ख़राब हो जाएं, लेकिन जो बिल्कुल गंदा ही रहेगा वो इन चीज़ों का लिहाज करना छोड़ देगा। जो नहाता धोता नहीं होगा उसको फिर फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा कि हाथ में मट्टी लग रही है, गलाज़त लग रही है कि नहीं लग रही है। तो इससे माशरे में बदबुएं फैलनी शुरू हो जाएंगी, खराबियां आनी शुरू हो जाएंगी, चलना फिरना जो साफ रहना चाहते हैं उनके लिए मुश्किलें होनी शुरू हो जाएंगी, बीमारियां, खराबियां, ये सब होनी शुरू हो जाएंगी। तो है बेशक ज़रूरत, लेकिन इसका एक ऑर्गेनाइज तरीका डिसाइड करना पड़ेगा। कौन डिसाइड करेगा? अच्छा, अगर खुद डिसाइड करना तो मुझे तो कोई हर्ज नहीं, मैं यहाँ खड़े होकर पेशाब कर दूँ, मुझे नहीं लग रहा हर्ज है।
इस्लाम के अकॉर्डिंग
नहीं, अभी इस्लाम नहीं है जी।
पूरे माशरे का रोल है।
अच्छा चलें, पूरे मुआशरे का रोल है, तो उस पूरे मुआशरे में से कोई तो अथॉरिटी होगी ना जिसकी जो ये तय करेगा।
कलेक्टिवली मिलकर
उस हाँ गवर्नमेंट, उस इलाके की गवर्नमेंट, वो कोई लोकल अथॉरिटी भी हो सकती है, मुल्क की गवर्नमेंट भी हो सकती है। किसी पार्क की बात हो रही है तो उस पार्क की अथॉरिटी हो सकती है। जी किसी पार्क में जाए लिखा हो जी मैनेजमेंट की तरफ से ये मना है, तो उस जगह की अथॉरिटी ने डिसाइड करना है कि इसका ऑर्गेनाइज तरीका क्या है। वॉशरूम्स बने हुए हैं, वहाँ बने हुए हैं, वहीं जाना है, बाहर चप्पलें कई जगह पर ज़्यादा बेहतर हो तो चप्पलें अंदर रखी होती हैं। बेहतर जगह पर जो वॉशरूम्स होंगे ना, अक्सर मस्जिदों में भी काफ़ी बेहतर है कि चप्पलें अंदर अलहदा रखी होती हैं। तो ये फैसला उस इलाके, उस जगह के ऑर्गेनाइज करने वाले ने तय करना है। यानी पेशाब पखाना इटसेल्फ बुरा नहीं है, इसको हर एक के डिसीजन पे छोड़ देना बुरा होगा। पेशाब पखाना करने वाले को नहीं कहा जा रहा होगा कि गंदे काम कर रहे हो तुम, जिस्म की जरूरत है उसने करना है, लेकिन ये डिसीजन अथॉरिटी का होगा कि इसका क्या ऐसा तरीका हो जिसमें कम से कम गंद फैले, जिसमें ज्यादा से ज्यादा सफाई इंश्योर की जा सके और सबका फायदा हो। अच्छा, ये तो हो गई मैं एक्सटर्नल बात कर रहा हूं। पेशाब पखाने से इंसान के जिस्म में क्या फायदे हैं? अंदर की सफाई है। ये जो खाने पीने से जो अंदर सारी गंदगी है, देखें हमारे मैदे ने और पता नहीं जो जो भी ऑर्गन निज़ामी निज़ाम जो भी है, उसने जो भी खाने से पीने से जो भी एक्सट्रैक्ट करना है वो करने के बाद वेस्ट है जो ये पखाना पेशाब की शक्ल में निकलता है। अगर ये ना निकले तो जिस्म के लिए भी नुकसान है। तो बज़ाहिर नज़र आने वाली गंदी गलीज चीज़ है जिस्म के फ़ायदे के लिए, और चूंकि अल्लाह ने जिस्म बनाया है तो अल्लाह ने निज़ाम बनाया है। बज़ाहिर गंदी चीज़ है लेकिन इसमें इंसान के जिस्म के फ़ायदे भी हैं, और खुला नहीं छोड़ा जा सकता इंसान को इस फैसला करने में कि जहां मर्जी खाना पेशाब करे। क्यों? क्योंकि बाकियों पे असरात होंगे, गंदगी फैलेगी। खाने पीने पे आते हैं। खाने पीने पे इंसान की जो जो जिस्म की नीड्स हैं, उसको भूख लगेगी उसने खाना खाना है, प्यास लगेगी उसने पानी पीना है।
इस ज़रूरत को पूरी करने का जानवरों वाला तरीका हो तो उसमें क्या हर्ज है? जानवरों वाले तरीके से मुराद ये है कि जब जिससे छीन, चीर फाड़ करनी थी कर ली, छीनना था छीन लिया।
जाहिलियत बढ़ेगी।
जाहलियत बढ़ेगी,
बीमारी इनइक्वालिटी।
इनइक्वालिटी होगी, नाइंसाफ़ी होगी, जिसका ज़ोर चलेगा वो खा जाएगा, जिसका ज़ोर नहीं चलेगा वो भूखा रह जाएगा, कोई महफूज नहीं रह जाएगा, कोई कभी भी दरिंदा आ सकता होगा, कोई महफूज नहीं रह जाएगा।
इंसान तो नहीं रहेगा फिर।
हैं?
इंसान तो नहीं रहेगा अगर ऐसे बोलते
इंसान और जानवर।
हाँ, मतलब वो फ़र्क वही बात है ना, मुआशरा है ना। अच्छा, इसी तरह इसको थोड़ा सा और खुराक वाली बात को एक्सप्लेन करता हूँ कि जो फूड कोर्ट्स या फूड स्ट्रीट्स होती हैं, जहाँ पर खाने की जगह हैं, बहुत सारे लोग बैठे खा पी रहे हैं, अगर वहाँ इस तरह के लोग खुले छूट दिए जाएं जो जब मर्जी जहाँ से मर्जी उठा के खा लेंगे, तो जो वहाँ बैठे हुए लोग खा रहे हैं वो बेशक खुद ना भी इस तरह से छीना झपटी करते हों, अनकंफर्टेबल हो जाएंगे, इनसिक्योर हो जाएंगे, क्योंकि कोई भी कभी भी आके उनका खाना उठा के ले जाएगा। तो वो जो खाना उठा के लेके जा रहा है उसका ये कहना काफी नहीं होगा कि भाई मेरी मर्जी, मुझे मेरी मर्जी है, मुझे भूख लगी थी मैंने पूरी कर ली, मुझे प्यास लगी थी मैंने पूरी कर ली, उसकी मर्जी काफी है। क्यों नहीं काफी? क्योंकि मुआशरे पे असरात आने शुरू हो जाएंगे। तो फिर खाने का कोई सही तरीका होना चाहिए, उसका कोई सही सलीका होना चाहिए, खाना कैसे हासिल करना है इसका कोई तरीका होना चाहिए जिससे मुआशरे का डिसिप्लिन भी खराब ना हो, किसी के साथ नाइंसाफी भी ना हो। समझ रहे हैं बात? जाग रहे हैं ना? नाइंसाफी भी ना हो, किसी के साथ जुल्म भी ना हो, मुआशरे का बैलेंस भी खराब ना हो और फायदा भी हो। अच्छा, इसी तरह से खाना खाना पीना, इसके जिस्म को क्या फ़ायदे हैं? एनर्जी है। तो फिर खाना भी ऐसा हो जिससे फ़ायदे भी हासिल हो सकें। कुछ भी तो मुंह में नहीं, मट्टी उठा के डाल लेंगे तो फ़ायदे तो नहीं उठा के हासिल होंगे। सिर्फ लिक्विड ही पीना है तो किसी का पेशाब उठा के पी लेंगे तो फ़ायदे तो नहीं हासिल होंगे ना। तो खाना, भूख लगी है खाना खाना है, पीना प्यास लगी है पानी पीना है, लेकिन क्या खाना है क्या पीना है जिससे जिस्म को फ़ायदा हो, और ये खाने पीने की ज़रूरत पूरी किन तरीकों से करनी है, इसके लिए भी कुछ रूल्स बनाने पड़ेंगे, वरना सोसाइटी पे इफेक्ट आएगा इसका। फिर दोबारा कौन डिसाइड करेगा? गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, क्योंकि गवर्नमेंट ने इंश्योर करना है कि बाकी लोगों को नुकसान ना पहुंच रहा हो। अब ये जस्टिफिकेशन काफी नहीं होगी कि मुझे भूख लगी थी मैंने खा लिया, नहीं, अगर वो किसी सोसाइटी का हिस्सा है, उस सोसाइटी में डिसिप्लिन कायम रखने के लिए, कमजोरों की भी हिफाजत इंश्योर करने के लिए अगर कोई अथॉरिटी है तो उसने बनाने हैं रूल्स और उन रूल्स को फॉलो करना है। जो नहीं करेगा उसको फिर सजा मिलेगी। ये सजा क्या देनी है, उसी में से चार लोग उठ के मारना शुरू कर दें, ये भी अथॉरिटी ही डिसाइड करेगी। नींद है, इस नींद के जिस्म को क्या फ़ायदे हैं? जिस्म की ज़रूरत है नींद, जो थकावट है, जिसम ना रीबूट होता है, जिसम एक एक मैकेनिज्म चलेगा, रीस्टार्ट होता है सारा। तो फिर इससे फ़र्क पड़ना चाहिए कि एक कंटिन्यूटी में सोना है या दो घंटे सोए, चार घंटे जाग लिए, फिर घंटे सोए, फिर जाग लिए। कंटिन्यूटी ज़रूरी है। अच्छा ये भी ज़रूरी है आल्दो के बात अप्लाई नहीं होती आप पे, लेकिन ये भी ज़रूरी है कि 24 घंटे में से कौन सा फ़ेज़ है जिसमें नींद होनी चाहिए? हाँ जी, रात। और मेडिकली ये बात साबित हो जाएगी कि रात की नींद से फ़ायदे हैं, दिन की नींद से नुकसान है। यानी सिर्फ़ आठ घंटे नहीं पूरे करने, वो जो फ़ेज़ है 24 घंटों का रात वाला, वो इस्तेमाल होगा तो नींद के फ़ायदे आएँगे। नींद इज़ नॉट ओनली सोना, उसके फ़ायदे। अच्छा है जिस्म की ज़रूरत, लेकिन उसका एक तरीका होना चाहिए जिससे फ़ायदे भी हों। तो जितने भी जिस्म की ज़रूरतें हैं, ये ये और ये जो मैंने बताई हैं, ये जिस्म की ज़रूरतें हैं, इससे किसी को इख्तलाफ नहीं है। लेकिन जब मर्जी जैसे मर्जी ज़रूरत पूरी करने में, इसमें क्यों रोक टोक शुरू हो जाए? क्योंकि मुआशरा ख़राब होगा, नाइंसाफ़ियाँ शुरू हो जाएँगी। जो कमज़ोर होगा वो तो जी ही नहीं पाएगा। तो जो भी उस इलाके की अथॉरिटी है, वो अथॉरिटी ही इसलिए है कि उसने ये इंश्योर करना है कि सबके साथ प्रॉपर इंसाफ हो, सबको मौके मिलें। जैसे ही इंसान बालिग होता है, जैसे आ, <coughs> वैसे तो यूट्यूब पे कोई भी सुन सकता है, लेकिन लड़कियां बिठाई मैंने इसलिए नहीं है क्योंकि मुझे हया आती है लड़कियों के सामने ऐसी बात करते हुए फेस टू फेस। जब लड़का बालिग होगा, लड़की भी ऐसे ही होगा, जब लड़का बालिग होगा, मेरे सामने आप बालिग हजरात बैठे हैं, आपको जिनसी तलब होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। आप जो हमारा सेक्सुअल ऑर्गन है, क्योंकि आप सब लोग बड़े हैं और जो एहतलाम होता है, मनी का खारिज होना, ये खारिज करना, ये खारिज होना, ये जिस्म की ज़रूरत है। यही वजह है कि जब आप बालिग हो गए तो उसके बाद मोस्टली रात को ही होगा, डिपेंड करता है, मेडिकल रीज़न भी हो सकते हैं, एहतलाम में एक रेगुलर चीज़ बन गई। ये जिस्म की ज़रूरत थी। अब उसको पूरा करने का भी एक तरीका है जिसको मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, मैं उसको आपकी अजम्पशन पे छोड़ता हूँ। इस तस्कीन को हासिल करने का तरीका है, जिसका कुदरती तरीका ये है जिसमें एक अपोजिट सेक्स चाहिए, यानी मर्द को औरत चाहिए, औरत को अपनी इस तस्कीन के लिए मर्द चाहिए। अल्लाह ने बनाया ही ऐसा है। चूंकि ये भी जिस्म की ज़रूरत है तो इसके पूरे करने के लिए भी कुछ रूल्स होने चाहिए, या जब दिल जहां करे जैसे मर्जी करें। क्यों होने चाहिए रूल्स? ताकि मुआशरा ख़राब ना हो। अच्छा, जिसको जिनसी ज़रूरत महसूस हो रही है उसको ये कहा जाएगा, यार शर्म करो, बड़े हो गए हो तुम। ज़रूरत है ज़रूरत है। बेशक बज़ाहिर वो एक गंदा काम लगता है, लेकिन जिस्म की ज़रूरत है। अल्लाह ने बनाया इंसान को ऐसे। और अगर इंसान अपनी तख्लीक पे गौर करे, ये भी मैं बहुत सेंसर तरीके से बात करूँगा, ज़रूरी नहीं सबको सब बातें पता हूँ, जब कभी पता चल जाएँगी। अगर इंसान अपने तख्लीक पे गौर कर ले तो वो किस गंदे मादे से बना है कि जब आपके कपड़े पे लगेगा, आप उठ के सुबह सबसे पहले धोएँगे उस कपड़े को। और उसकी बदबू ऐसी होगी कि गुजारा नहीं होगा। इस गंदे मादे से बना है इंसान। और इस तख्लीक के मरहले में जो बॉडी पार्ट्स इस्तेमाल हो रहे हैं, वो इंसान की ज़िंदगी के गलीज़ तरीन हिस्से होते हैं। हाथ भी नहीं लगाता इंसान। ऐसे ही है ना? लेकिन जिस्म की ज़रूरत है, अल्लाह ने निज़ाम बनाया है। तो ये जिस्म की ज़रूरत है। इस ज़रूरत के बारे में ये नहीं कहा जा सकता कि भाई बड़े हो गए, तुम्हारी सोच गंदी है। तो फिर तुम्हारी सोच गंदी है, तुम जाके पखाना पखाना करना शुरू कर देते हो। कितनी तुम्हारी सोच गंदी है, कितने गंदे गंदे काम करते हो। भाई ज़रूरत है जिस्म की तो ये भी जिस्म की ज़रूरत है। इसको पूरा करने का भी सही तरीका होना चाहिए। अगर नहीं होगा सही तरीका तो मुआशरा ख़राब होगा। ये हो गए एक्सटर्नल फैक्टर्स। इसका जिस्म को फ़ायदा है, इसका जिस्म को फ़ायदा है, इसका जिस्म को फ़ायदा है, इसका भी जिस्म को फ़ायदा है। इन नीड्स पूरी करने का औरत मर्द के जिस्मों दोनों को फ़ायदा होता है। ये अल्लाह का निज़ाम है। तो अगर इनको और इनको हासिल करने का और इनको अपने जिस्म से खारिज करने का जिस्मानी फ़ायदा है तो इनका तरीका, इनका रास्ता वही होना चाहिए ना जिससे फ़ायदे हों। कुछ भी खा लेने से ये फ़ायदे नहीं हासिल होंगे। पाक, तैयब, फ़ायदे वाली चीज़ खाएँगे तो फ़ायदे होंगे। नींद दिन के ख़ास हिस्से में लेंगे तो फ़ायदे होंगे। इसी तरह अच्छा ये फ़ायदे मेडिकल ग्राउंड्स के बेस पे भी जज किए जा सकते हैं। ये भी मेडिकल ग्राउंड्स की बेस पे जज किए जा सकते हैं। इन सब के लिए क्या रूल्स होने चाहिए, ये अथॉरिटी ने बताने हैं। और अथॉरिटी अगर मेडिकल भी जानती हो तो अथॉरिटी के ये रूल्स बनाने के दो ऑब्जेक्टिव होंगे। एक, उससे जिस्म को फ़ायदा भी पहुँच सके और दूसरा, मुआशरे में भी खराबियाँ ना फैलें। चूँकि हमारे इस दुनिया की, बल्कि दुनिया क्या, हर मखलूक की एक ही अथॉरिटी है और वो अल्लाह है। हम किसी भी पार्क में, किसी भी क्लब में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में हम उस जगह की अथॉरिटी की बात क्यों मानेंगे?
इनफैक्ट मेरा सवाल ठीक नहीं है। हम उस अथॉरिटी की बात तब मानेंगे जब हम उसको अथॉरिटी मानेंगे। जैसे एग्ज़ाम हो रहा है, अब इन्विजिलेटर क्लास में है, आप लोग इन्विजिलेटर जब देख रहा है तो नकल नहीं कर रहे। इन्विजिलेटर साइड पे जाता है तो देखने में तो साथ वाला स्टूडेंट भी देख रहा है, लेकिन उसके देखने से आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा। इसी तरह से वो पियन, वो ऑफ़िस बॉय जो पानी लेने आया था, जो शायद सफ़ाई करने आया था, अगर वो भी आपको देख रहा है नकल करते हुए तो आप बॉदर नहीं, आपको बॉदर नहीं कर रहा। क्योंकि आप किसके सामने नकल करना अवॉइड कर रहे थे? अथॉरिटी। क्योंकि आप उसको अथॉरिटी मान रहे थे। तो किसी भी अथॉरिटी की बात तब मानी जाएगी जब पहले उस अथॉरिटी को अथॉरिटी तस्लीम किया जाएगा। तो हम अल्लाह की बात क्यों माने? सबसे पहली ज़रूरी शर्त यह है कि हम अल्लाह को अथॉरिटी माने। तो उसके लिए तरीका यह है कि क्या अल्लाह से बड़ी कोई ताकत है? जब नहीं है तो फिर अल्लाह ही अथॉरिटी है। जब हमें अथॉरिटी की बात माननी है तो फिर यह भी तो जानना है ना कि अथॉरिटी ने कहा क्या है। तो जो अथॉरिटी, हमारी अथॉरिटी अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला ने इन सारी ज़रूरतें पूरी करने के लिए भी दीन भेजा है। हमारा जो दीन है उसमें इन चीज़, इन ज़रूरतों को पूरी करने के भी अहकामात मौजूद हैं। पेशाब पखाना कैसे करना है, बाद में उसकी सफाई कैसे करनी है, बैठना कैसे है, खड़े रहना है कि बैठना है, टांगे पोजीशन किस तरह की होनी चाहिए, ये हमारे दीन में पैगाम है इस बात का। और दीन में इस चीज़ के लिए जो भी हुक्म होगा वो जिस्म के लिए यकीनन बेस्ट ही होगा। खाने पीने के मामले में दीन में हुक्म है, यानी दीन में इस चीज़ की गाइडेंस मौजूद है, क्या खाना है क्या नहीं खाना है। हम क्या कहते हैं उन चीज़ों को? हलाल और हराम। वो हलाल और हराम अल्लाह ने डिसाइड करने हैं, अथॉरिटी ने डिसाइड करने हैं। उस हलाल हराम डिसाइड करने की पीछे मसलहत यकीनन जिस्म का फ़ायदा भी होगी और माशरे की खराबियों से रोकना भी होगा। तो इस नीड को पूरी करने के रूल्स भी अल्लाह ने ही बताने। इन नीड्स का होना बुरी बात नहीं है, लेकिन उनको पूरा करने के लिए अपनी मर्जी चलाना ये बुरी बात है। दोनों बुराइयां होंगी, एक माशरे में खराबी भी होगी, जाग रहे हैं, और दूसरा जो इसको जिस्म के फायदे होने थे वो भी नहीं हो सकेंगे। अब करते क्या हैं कि जो चीज़ें इन नीड्स को उभारती हैं, अगर इन नीड्स को पूरी करने के तरीके को कंट्रोल करना है तो उन फैक्टर्स को भी कंट्रोल करना पड़ेगा। ये बात थोड़ी मुश्किल हो गई।
जैसे रोज़ा रखा है जब किसी ने तो उसने खाने पीने को कंट्रोल करना है। आदाब क्या हैं कि रोज़ेदार के सामने कोई खाना पीना ना करे। अगर कोई रोज़ेदार के सामने खाना पीना करेगा और वो भी उसकी फेवरेट डिश और वो भी ताज़ा ताज़ा जिसकी खुशबुएँ भी उठ रही होंगी और वो मुँह करता होगा तो उसके सामने बैठ के खाना शुरू कर देते होंगे तो इससे रोज़ेदार के लिए मुश्किल बढ़ जाएगी। उस रोज़ेदार को ये नहीं कहा जा सकता कि यार तुम्हारा ईमान होना चाहिए भाई तो तुम रखो रोज़ा। ये नहीं कहा, इसको पसंद नहीं किया जाएगा। इसी तरह से आपने शायद, अब आपने तो खैर इस चीज़ को क्या ऑब्जर्व किया है, <coughs> बाल बच्चेदार होंगे तो ऑब्जर्व करेंगे। जब कभी मेरे बच्चे मेरे साथ हैं, मैं गाड़ी में हूँ, ट्रैफिक सिग्नल पे रुका हुआ हूँ, तो ये जो ट्रैफिक सिग्नल पे या फिर ऐसे कहीं पब्लिक प्लेसेस पे कोई चीज़ें बेचने वाले जो आ जाते हैं, और अगर मैं चाह रहा हूँ कि मेरे बच्चे वो ना ख़रीदें और मैं उस वेंडर को मना भी कर रहा हूँ, लेकिन वो क्या कर रहा है, मेरे बच्चे के पास आ के ना वो वो बजा रहा है, दिखा रहा है उसको, मैं इस बात को, उसकी हरकत को पसंद नहीं कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि बच्चा टेम्प्ट होगा। मुझे पता है कि मेरे बच्चे का कंट्रोल कितना है, मुझे पता है क्योंकि मेरा बच्चा है। मैं उस बेचने वाले शख्स की इस आदत को पसंद नहीं करूंगा। मैं बच्चे को बेशक समझा रहा हूं, अच्छा वो दुकानदार या वो बेचने वाला ये भी तो कह सकता है भाई आप अपने बच्चे को समझाएं, <laughs> वो ये नहीं कहेगा क्योंकि मुझे पता है कि मेरे बच्चे में कितना सब्र है, मुझे पता है कि मेरा बच्चा कंट्रोल नहीं कर पाएगा। बेशक मैं इसको समझाऊं, बेशक मैं गन भी रख लूं बच्चे के सामने, बेटा गोली मार दूंगा, लेकिन बच्चा अपनी तलब तरफ से मजबूर हो जाएगा। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने इन ज़रूरतें पूरी करने के लिए जो रूल्स बनाए हैं उनको इंश्योर करने के मेजर्स भी फिर अल्लाह ने बताए हैं। अच्छा, <clears throat> ये जो चिड़ियाघर है जू, अच्छा ऐसे इसको चिड़ियाघर क्यों कहते हैं? चलिए ठीक है, ऑफ ऑफ टॉपिक हो जाएगा। जू में नहीं नहीं मुझे नहीं पता, ऐसे ही आ गया था। जू में जितने जानवर हैं, जू में जितने जानवर हैं, सब का जो पिंजरा है, जो उनको कैद करने के मेजर्स हैं, सब एक जैसे हैं। सबका हक है, क्यों सबके एक जैसे क्यों नहीं? जो जितना ज़्यादा ख़तरनाक होगा उसके रोकने के मेजर्स उतने ज़्यादा होंगे। अच्छा, ख़तरनाक इस एतबार से
कि जिससे दू, दूसरों को नुकसान
जो ज़्यादा खराबियां फैलाएगा, जो ज़्यादा खराबियां फैलाएगा। वरना अगर सिर्फ बाइट फोर्स की बात की जाए तो शेर से ज़्यादा हिप्पू की होती है, उसकी अच्छी उसका तो बाइट ही इतना बड़ा होता है।
यस सर थाउजेंड से ज़्यादा।
तो जो हिप्पू की बाइट फोर्स है वो शेर से ज़्यादा है, लेकिन हिप्पू के लिए उतनी ही सख्त जंगला नहीं होगा जितना शेर के लिए होगा, क्योंकि हिप्पू इतना को ख़तरनाक नहीं है, वो अपना काम से काम रखेगा, जब तक उसको तंग नहीं करेंगे तो फिर वो तबाही नहीं फैलाएगा। लेकिन शेर, भेड़िया, लगड़ भग्गा ये ज़्यादा तबाही फैलाएंगे। अच्छा, अगर बात सिर्फ तबाही फैलाने की है तो क्या शेर का पिंजरा और भेड़िए का पिंजरा बराबर सख्त मज़बूत होंगे। क्यों? क्योंकि शेर में ताकत ज़्यादा है। तो फिर रोकने के लिए पिंजरा भी उतना ही मज़बूत बनाना पड़ेगा। इन ख्वाहिशात में से जिसमें ताकत ज़्यादा है, जिसकी शिद्दत ज़्यादा है, उसके ऊपर फिर मैयर्स भी ज़्यादा लिए जाएँगे। और शिद्दत ज़्यादा से मुराद उसको कंट्रोल ना कर पाने में शामिल है और उससे फैलने वाली खराबियाँ कितनी ज़्यादा होंगी ये भी शामिल है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमा दिया कि ज़िना के करीब भी मत जाना। ज़िना ना करना नहीं, ज़िना के करीब भी ना जाना। अगर कोई टीम यहाँ आई हुई है मैच खेलने, गद्दाफ़ी स्टेडियम में मैच है और सिक्योरिटी हाई अलर्ट है, हाई अलर्ट, तो सिर्फ़ स्टेडियम के गेट बंद कर दिए जाएँगे, वहाँ पर सौ पुलिस वाले होंगे, पूरा लिबर्टी क्या पूरा गुलबर्ग बंद कर दिया जाएगा। और अगर बहुत ही ज़्यादा मसला हुआ तो हो सकता है पूरा लाहौर बंद कर दिया जाए। हालाँकि मसला तो सिर्फ़ स्टेडियम में है, फिर पूरा शहर क्यों बंद कर रहे हैं? क्योंकि रिस्क इतना ज़्यादा है कि अगर हादसा हो गया, अगर हो गया तो वो बहुत बड़ा हादसा होगा, बहुत बड़ा हादसा होगा। साइकिल का पंक्चर चेक करना कि चेन ठीक है, हवा ठीक है, ये इतना ही ज़्यादा ज़रूरी है जितना जहाज़ उड़ाने से पहले जहाज़ की फंक्शनिंग देखना ज़रूरी है। जहाज़ का नुकसान बहुत ज़्यादा होगा। साइकिल लग भी तो क्या हो जाएगा, गिर गई क्या हो जाएगा, रग, रगड़े आ जाएँगे। लेकिन जहाज़ गिर गया तो दो ढाई सौ लोग गए, लाखों लाखों नहीं करोड़ों अरबों का नुकसान। और जहाँ जहाज़ गिरेगा अगर वो कोई रेजिडेंशियल एरिया हुआ तो वहाँ का भी नुकसान। तो जितना ज़्यादा जितना मुंहजोर जानवर उसको उतना ज़्यादा सख्ती करके रोकना पड़ेगा, और जितने ज़्यादा नुकसान फैलाने का खदशा उतनी ही ज़्यादा सख्ती करनी पड़ेगी। इन सब में से अब आप सारे जवान लोग हैं, कंपैरिजन शायद थोड़ा मुश्किल है, लेकिन इनमें अगर मैं कंट्रोल वीक होने के हिसाब से या सबसे ज़्यादा जो ज़ोरदार चीज़ है उसका अगर मैं पिक करूं तो वो ये है, वो ये है। आप सारी नीड्स एक साथ कंपेयर करके देख लें और देखें कि आप किसको कंट्रोल कर सकेंगे। या अगर आपको ये कहा जा रहा हो कि इन चार में से कोई एक काम कर लो, सबका इस पे इत्तफाक होगा, कंफर्म। अगर कोई कहता है नहीं नहीं सर मैं ऐसा नहीं हूं, तो आप में मेडिकल मसला है, क्योंकि अल्लाह ने बनाया ही ऐसा है। तभी तो इम्तिहान है, यही तो इम्तिहान है। बड़े बड़े गुनाहों में से जिना एक बहुत बड़ा गुनाह है, तो इन सब में से सबसे ज्यादा खतरनाक ये है। अब जब ये खतरनाक है तो एक तो इसके मेयर्स भी बहुत सख्त होने चाहिए, और इसके तरीके भी वही होने चाहिए जिनसे फ़ायदा हो। खाने के लिए एक मिसाल अभी मेरे जहन में आ गई। एक हमसाए थे मेरे तो वो ना करते ये थे कि बच्चा उनका पता नहीं, तीन साल, चार साल का मुझे याद नहीं है। वो नाश्ता बच्चा ऐसे करता था कि उसके अब्बू उसको बाइक पे बिठाते थे और अम्मा उसकी मतलब माँ बाप दोनों गली में हैं बाहर और अब्बा ने वन टू फाइव स्टार्ट की है। बच्चे को एक निवाला देंगे, फिर उसको पूरी गली का चक्कर लगवाएँगे, फिर वापस लाएँगे, फिर वो माँ इंतज़ार खड़ी कर रही है, वो दूसरा निवाला लेगी, फिर चक्कर लगवाएँगे। तो <laughs> अब ये पता नहीं कैसे आदत बनी, लेकिन उनकी ऐसी आदत बन गई कि बच्चा अब इसके बगैर खाता ही नहीं था। तो उसने जो खाने का एक रीज़नेबल तरीका था, चूँकि उसके डिफरेंट तरीके से उसने आदत बना ली, अब उसको आराम से तमीज़ से बैठ के खाने का मज़ा ही नहीं आएगा। अगर आप आ, अपनी एक आदत डेवलप कर लें कि मिसाल के तौर पे आप आदत डेवलप करने के आपने पेशाब खड़े होकर करना है, फिर आप जब बैठ के पेशाब करेंगे आपको मुश्किल होगी, जिस्म एडजस्ट हो जाएगा, आदत बन जाएगी आपकी। आपने अगर आदत बना ली कि आपने सोफे पे कुछ इस तरह से सोना है कि एक टांग जो है वो उस पे उस पे जो आर्म रेस्ट होता है उस पर रखनी है, कुशन रखना है, हाथ जो है ऐसे रखना है। अगर आपने इस चीज़ की आदत बना ली तो फिर आपको नरम गद्दे पे नींद ही नहीं आएगी। ये जो जिनसी ज़रूरियात हैं, जब जो मर्द हैं मेनली, चूंकि इन ज़रूरतों को पूरी करने के लिए एक औरत चाहिए। अब वो कोई भी औरत हो सकती है, कोई भी औरत हो तो उसमें क्या हर्ज है? मुआशरे में खराबियां फैलेंगी और दूसरों की औरतें क्या, हमारी औरतें महफूज नहीं रह जाएंगी। हमारी औरतों से मुराद हमारी माँ, हमारी बहन है। जब तक आप शादी में इंगेज नहीं होते हैं तो आपकी बीवी और आपकी बेटी नहीं है, लेकिन बहन और माँ आपकी है, तो फिर हमारी औरतें महफूज नहीं रह जाएंगी। फिर जिसका जब जहां दिल चलेगा वो ज़रूरत पूरी करने पहुंच जाएगा। तो इसलिए जिस्म की ज़रूरत है, जिसके लिए चाहिए तो औरत ही, ये कुदरती तरीका है, औरत ही चाहिए। और जो इसके फ़ायदे हैं वो भी औरत के साथ इस अमल से ही हैं। लेकिन मर्द की जो ज़रूरत है, जो अगर ज़्यादा गहराई में मैं कोशिश करता हूँ नपी तुली बात करूँ, वो मनी का खारिज करना है, जिसमें आप बहुत सारे लोग चलें मास्टरबेशन है, आप में से कई इन्वॉल्व होते हैं इसके अंदर। मैं ये नहीं कह रहा आप आप मुझे कहें हाँ जी सर मैं भी इन्वॉल्व हूँ, लेकिन हैं, क्योंकि इसके बारे में कहावत मशहूर है कि 99% लोग मास्टरबेशन करते हैं और जो वन परसेंट हैं वो झूठ बोलते हैं।
तो जब आप इस आदत में मुब्तला हो गए, जो इस आदत में मुब्तला हो रहा है, उसका ऑब्जेक्टिव हो रहा है मनी का खारिज करना। ऐसे ही है ना, आप मतलब सारे बड़े लड़के हैं, मेरी इस बात को समझ रहे हैं। ऐसा ही है। अब उसको खारिज करने का जो तरीका अपना लिया जाएगा पर्सनली, वो अपनी ज़ात की हद तक हो गया। तो जो कुदरती तरीका था, फ़ायदे उसमें थे, लेकिन जिसने इस तस्कीन को हासिल करने के लिए गैर फितरी तरीका अपना लिया, जिसमें खुद मुश्तज़नी भी शामिल है, जिसको मास्टरबेशन कहते हैं, इसमें हम जिन्स परस्ती भी शामिल है, जो कौम लूत का एक फेल था, होमोसेक्सुअलिटी। अब वो भी अपनी जिनसी ज़रूरत ही पूरी कर रहे हैं, लेकिन उससे जो इसमें फ़ायदे अल्लाह ने रखे थे वो पूरे नहीं होंगे उससे, बल्कि नुकसान होने शुरू हो जाएंगे। कुछ अपनी इन ज़रूरतों को पूरी करने के लिए जानवरों का इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। उसमें ज़रूरत पूरी हो रही है, लेकिन उन्होंने चूंकि एक बहुत डिफरेंट तरीका अपना लिया, तो जो इस जिस्मानी ज़रूरत के फ़ायदे थे वो फ़ायदे हासिल नहीं होंगे, बल्कि नुकसान होना शुरू हो जाएगा। अजीब अजीब तरह की बीमारियां लगनी शुरू हो जाएंगी। <clears throat> तो चूंकि जैसे ही लड़का बालिग होगा, उसमें इस चीज़ की तलब पैदा होगी और वो इसकी ज़रूरत पूरी करने का रास्ता ढूंढ लेगा। अच्छा, जब वो ये रास्ता ढूंढ लेगा तो शायद एक वक्त ऐसा आएगा जिसमें उसको इस अमल तक पहुंचने के लिए एक माहौल बनाना पड़ेगा, जिसमें शायद मूवीज़ देखना भी हो सकता है। हर एक की नई इमेजिनेशन स्ट्रांग होती होंगी, कोई मूवीज़ का सहारा लेते होंगे, कोई पिक्चर्स का सहारा लेते होंगे। अब वो कर क्या रहा है? वो ये कर रहा है कि चलो मैं ज़िना तो नहीं कर रहा ना, मैं ज़िना थोड़ी कर रहा हूँ, मैं बस अपनी ज़ात तक महदूद हूँ। अब वो अपनी ज़रूरत पूरी कर रहा है और बज़ाहिर वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा। अगर वो खुलेआम ज़िना करता तो क्या होता? माशरे में ख़राबी होती है ना। लेकिन अगर वो मास्टरबेशन कर रहा है तो वो बज़ाहिर ये कर रहा है कि मैं किसी और को तकलीफ़ नहीं पहुंचा रहा, लेकिन अल्लाह ने इस जिनसी ज़रूरत का जो सही तरीका रखा था, इसकी आदत ख़राब हो जाएगी। जब इसका वो सही तरीका पूरा करने का वक्त आएगा तो वो उसमें नहीं एडजस्ट कर पाएगा। आपको कई मिसालें मिल जाएंगी ऐसी कि जो ये डॉक्टर्स हकीमों के पास ये जाके ये कहेंगे कि हमने जवानी अच्छी नहीं गुजारी, अब हमारी जो मैरिड लाइफ है वो अच्छी नहीं गुजारी। ये फैक्ट बता रहा हूँ आपको, ये फैक्ट है। चूंकि उन्होंने अपनी ज़रूरत पूरी करने का वो तरीका चुन लिया जो कुदरती नहीं है, तो जो उस तरीके में फ़ायदे थे वो फ़ायदे नहीं, और चूंकि उन्होंने एक और तरीका चुन लिया तो जब असल तरीका होगा तो उसमें वो एडजस्ट ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उन्होंने आदत ख़राब कर ली। तो जो असल मौका था वो भी डिस्टर्ब हुआ। अच्छा, औरत मर्द जब मियाँ बीवी हैं, उनकी मोहब्बत कायम रहने का, देखें औरत मर्द की मोहब्बत पे ही पूरा माशरा कायम है। घर, माँ बाप, बच्चे, चचा, ताया, ये सब किससे जुड़े हुए हैं? मियाँ बीवी के ताल्लुक से जुड़े हैं ना। शौहर घर से निकल के पैसे कमा रहा है और शौहर की इस इकोनॉमिक एक्टिविटी से ही सारी इकोनॉमी चल रही है। क्यों निकल के बाहर पैसा कमा रहे हैं? अपना कमा लेते काफ़ी था घर वालों के लिए ना। तो वो उसकी बीवी से मोहब्बत है और उस बीवी के ताल्लुक से जो अल्लाह ने औलाद दी है उनकी मोहब्बत है, तो इंसान इकोनॉमिक एक्टिविटी में ये अल्लाह ने एक निज़ाम बनाया है और उस मोहब्बत को कायम रखने के लिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बहुत शदीद इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जो अननेचुरल तरीकों से ये ज़रूरतें पूरी करने लग जाएंगे, जो मैंने कहा 99% करते हैं और 1% झूठ बोलते हैं, तो उसका नुकसान ये होगा कि वो जो अल्लाह ने एक निज़ाम रखा था औरत मर्द में मोहब्बत का, वो वीक हो जाएगा। और जब मियाँ बीवी का ताल्लुक वीक हो जाएगा, उनका आपस का बॉन्ड वीक हो जाएगा, तो वो फिर इधर उधर भी ढूंढेंगे, माशरे में फिर वहां से खराबियां शुरू होंगी। तो ये जो अभी इस वक्त आपकी एज में जो इस वक्त ये अपनी ख्वाहिश पूरी करने का तरीका है, तलबा को लगता है, लड़कों को लगता है कि खैर है, लेकिन इसके नुकसान होंगे जो आपको अभी नहीं पता चलेगा, वो आपको कुछ अर्से बाद पता चलेगा। चूंकि ये फ़ायदे वाली चीज़ है, उसमें फ़ायदे रखे किसने थे? अल्लाह ने। मियाँ बीवी के इस ताल्लुक में भी सवाब है, मियाँ बीवी के इस जिनसी ताल्लुक में सवाब है। मियाँ बीवी एक दूसरे को मोहब्बत से देख लेना, अल्लाह उनको मुस्कुरा के देखते हैं। अल्लाह ने इस अमल में सवाब रख दिया। लेकिन जब लड़के इसको गैर फितरी तरीके से मज़ा हासिल करने की कोशिश करेंगे तो वो आपस की मोहब्बत अफेक्ट होनी शुरू हो जाएगी। और चूंकि अल्लाह की नाफरमानी शुरू कर दी तो रूल्स तोड़ने पे अथॉरिटी ने सज़ा देनी है ना, तो फिर अल्लाह ताला सज़ा देंगे। वो सज़ा बाद में जो होगी वो तो है, तबीयत के अंदर खराबियां आनी शुरू हो जाएंगी, मिजाज में चिड़चिड़ापन होना शुरू हो जाएगा, दिमाग कमज़ोर होने शुरू हो जाएंगे, उसके असरात होंगे। और चूंकि गैर फितरी तरीका कर चुके होंगे, जिनका एक वक्त ये आया होगा गैर फितरी तरीका करते करते कि फिल्में देखने के आदी बन गए होंगे, जब तक कुछ देखते नहीं होंगे तब तक ड्राइव नहीं बनती होगी, और शादी के बाद जब ये मौके नहीं मिलेंगे ताल्लुकात ख़राब होने शुरू हो जाएंगे। तो इस गैर फितरी अमल के नुकसान सिर्फ अभी नहीं हैं, लाइफ लॉन्ग रहने हैं, मेडिकली भी, मेंटली भी और मुआशरे के लिहाज से भी। अभी चूंकि इंसान इसको सोचता नहीं है, वो कहता है चलो अभी तो खुशी मज़ा आए ना मुझे, वो इसको बाद में नहीं देख रहा होता। तो आपको यही बात वाला दिखाने का मेरा मकसद था। अभी इसकी रोक पे भी बात करता हूँ मगरिब के बाद।
कि ये ज़रूरत है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। और जो लोग ये कहते हैं ना कि यार कितनी तुम्हारी गंदी जहनीत है तो फिर उनको ये भी कहना चाहिए, यार तुम कितने गंदे हो। फिर उसको ये भी कहना चाहिए। फिर उसको ये भी कहना चाहिए कि अब तुम बड़े हो गए हो, अब ये काम ना किया करो। फिर जिसको कहना चाहिए, अगर नहीं तो फिर यहाँ भी नहीं, क्योंकि इंसान की ज़रूरत है और अल्लाह ने ज़रूरत रखी है। ये इंसान की फितरत का हिस्सा है। तो जिस तरह बाकी ज़रूरतें पूरी करने की एक अर्ज़ है, इसकी अर्ज़ बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, इन सबसे ज़्यादा है। और अगर आप माशरे के गुनाहों को कहीं ना कहीं रीजंस ढूँढने शुरू कर दें, ये रीज़न मिलेगा। पाँच पाँच छः छः साल के बच्चों के रेप्स होते नहीं होते? वो क्यों होते हैं? वो इस डिज़ायर की वजह से होते हैं। अच्छा उसमें बच्चों का कसूर नहीं होता है। उनमें उस, नहीं, हैवानियत, ये तो रिज़ल्ट देख रहे हैं ना आप। अगर मेरे पास से कोई गाड़ी गुजरी है, गंदी डीजल वाली गाड़ी, काला धुआँ छोड़ती हुई गुजरी है, कभी इस तरह का एक्सपीरियंस हुआ ना तो अजीब अंदाज अंदर अंदर अजीब सा हो जाता है, थूकने का दिल करता है। कहाँ थूकता है इंसान? ज़मीन पे कि उस गाड़ी पे? उस गाड़ी पे थूक दे। अच्छा चलें, गाड़ी नहीं बेचते। एक सिगरेट वाला है पास, जो सिगरेट पी के धुआँ छोड़ रहा है। अब आपको उसके धुएँ से उलझन हुई, थूकने का दिल करेगा। कहाँ थूकेंगे? उसके ऊपर क्यों नहीं थूकते? चपेड़े मारेगा ना? तो ज़मीन पे क्यों थूका? क्योंकि ज़मीन पे ज़ोर चल गया। तो ज़मीन का कसूर था। यानी ज़मीन ने शायद कपड़े कम पहने हुए थे। शायद ये रीजन था। नहीं। जो मुआशरे में बेहयाई फैलती जाएगी, उससे ये नीड्स इतनी बढ़ती जाएँगी, इतनी बढ़ती जाएँगी, ये उससे भी ज़्यादा सख्त है कि किसी रोज़ेदार के सामने एक पका हुआ मज़ेदार खाना रख दिया जाए। ये उससे ज़्यादा सख्त है। जितना ज़ोरदार जानवर, उतनी ज़्यादा एहतियात। जितना सेंसिटिव मैच, पूरा शहर बंद करना पड़ेगा। अल्लाह ने फरमाया, नज़रें नीचे रखो। सारे रास्ते बंद कर दिए। जिना के करीब भी ना जाना। औरतों को कहा, अपने कपड़े पूरे रखो। सितर डिफाइन हो गया ना, क्योंकि औरत के जिस्म से ही ये सब ख्वाहिशात बननी है। मर्द में चूंकि ये ख्वाहिश है तो उसमें ख्वाहिश बनेगी। तो अल्लाह ने उस मर्द को भी कहा नज़रें नीची रखो, मैंने अपने बेटे को भी कहा कि नज़रें नीची रखो, और उस खिलौने बेचने वाले को भी कहा कि ना आओ इसके पास। खिलौने बेचने वाला ये नहीं कह सकता कि अपने बच्चे को समझाओ। क्यों? क्योंकि मुझे अपने बच्चे की कमजोरी का पता है, अल्लाह ताला को अपने बनाए हुए मर्द की कमजोरी का पता है। तो अल्लाह ने औरत को भी कहा है कि कवर रखो, क्योंकि अगर ये माशरे में बेहयाई फैलती जाएगी तो ये जज्बा बियॉन्ड कंट्रोल होता जाएगा, और जब इसको बियॉन्ड कंट्रोल कर देंगे तो फिर माशरे में ख़राबियाँ आनी शुरू हो जाएंगी। मगरिब की ब्रेक करके फिर मिलते हैं। अच्छा।
अच्छा जी, मैं यहाँ तक बात ले आया हुआ था कि ये जो जिस्मानी ज़रूरत है, इसके पूरा करने का जो फितरी तरीका है, अगर उसके ख़िलाफ़ जाएंगे तो जिस्मानी मसाइल भी हैं और मुआशरती मसाइल भी हैं। चूँकि आसान लगता है कि अभी दूसरी जिन्स तो अवेलेबल नहीं है, चलो ठीक है, ज़रूरत तो पूरी हो रही है ना, इससे फिर अफेक्ट ज़्यादा दूर तक आ रहे हैं। अब इसमें करना क्या है, यानी जो जहाँ जहाँ तक लाना था बात को, इस ज़रूरत को पूरी करने के लिए हलाल रिज़्क खाना है, सही वक्त पे खाना है, हलाल कमाई से हासिल किया हुआ खाना है, सही वक्त पर सही जगह का इंतखाब है, सही तरीका है, तो ही मुआशरती ख़राबियाँ भी बचती हैं और जो जिस्मानी फ़ायदे हैं वो तब तभी मिलेंगे। इसी तरह ये भी है कि अल्लाह ने जो उसका सही तरीका बताया है, जो जो हमारे दीन का हिस्सा है, चलें वो तो खैर बात की बात है तरीका, लेकिन जो दीन का हिस्सा है, जो हलाल ज़रिया है, वो निकाह है। इसके अलावा और कोई हलाल ज़रिया नहीं है। पुराने दौर में चूँकि एक सिस्टम का हिस्सा थी बांदियाँ, वो एक पुराना दौर है, अब वो सिस्टम का हिस्सा नहीं है, तो इवेंचुअली ये ये जो हलाल तरीका है वो सिर्फ़ और सिर्फ निकाह है, इसके अलावा और कोई हलाल तरीका नहीं। जब ये ख्वाहिश पूरी करने का हराम तरीका होगा तो गुनाह है, क्योंकि अथॉरिटी की बात नहीं मान रहे, मुआशरती ख़राबियाँ भी बन रही हैं और उसका असर जो है ना वो अल्टीमेटली जो जहाँ पर ज़ोर चलता है वहाँ निकल जाता है। ख़राबियाँ आने शुरू हो गई, हमारे घर की औरतें महफूज नहीं रह जाएंगी इससे। करें क्या? चूँकि बहुत ज़्यादा मुँहज़ोर जानवर होगा तो इसके कंट्रोल के तरीके भी हमें ज़्यादा लेने पड़ेंगे, जिनमें सबसे जो ज़रूरी तरीका है वो तो निकाह है। लेकिन आप हमारे माशरे की गलती ये है कि इसको बहुत दूर कर दिया गया है, ये हमारे माशरे की गलती है। और उसका एक रीज़न ये भी है कि हम जिन कौमों को कॉपी कर रहे हैं उन कौमों में ये ज़रूरत पूरी करना निकाह पे डिपेंडेंट ही नहीं है। तो जब उनको शादी की ज़रूरत नहीं है तो फिर वो शादी डिले कर सकते हैं, क्योंकि शादी उनकी सोशल ज़रूरत होगी, लीगल ज़रूरत होगी, जिस्मानी ज़रूरत नहीं होगी। तो चूंकि वो बाउंड ही नहीं है तो फिर जब हम उनको फॉलो करेंगे तो हमें फिर शादियां लेट करनी पड़ रही हैं, हमारे माशरे का हिस्सा बन गया हुआ है। और ना सिर्फ ये कि लड़का कमाने वाला हो जाए, एक इंतहाई अफसोस की बात है, और ये है आप घरों में देखेंगे, आपके घरों में मामला होगा, शादी के पैसे जमा करने में देर लग जाती है, क्योंकि ऐसी शादी होनी चाहिए जो सब देखें, रोटी खिलाएं पता लगे शरीकों में कि रोटी खिलाइए, पता लगे कि सामान दिया है। <laughs> चूँकि इसके लिए कोशिश की जा रही, बल्कि जानने वालों में होता है कि पता चला जी अब्बा जी ने अपने प्रोविडेंट फंड के पैसे सारे निकलवाए के बच्चे की शादी करनी है। ज़िंदगी की जमा पूंजी इस बात पे लगाई कि बच्चों की शादी। ये वालदैन का एक बड़ा एक सेंस ऑफ़ अचीवमेंट है कि जो ज़िंदगी में कमाया वो बच्चे की शादी पे लगाना है। और शादी पे लगाना किस चीज़ पे है? लेविश किस्म के अरेंजमेंट होना चाहिए। उसकी बेहयाइयाँ अलहदा हैं। वो बेहयाइयाँ अलहदा हैं। पर्देदार लोग शादी के फ़ंक्शन के अंदर एग्जाम्पशन जोन में आ चुके होते हैं। वो पर्दे वाले रूल नहीं लग रहे होते हैं उनके ऊपर। फिर उसी मौके पे खींची की तस्वीरें काफ़ी अरसे तक व्हाट्सएप की डीपीज रहती हैं। <laughs> क्योंकि वो उस वक्त एग्जाम्पशन फ़ेज़ था तो वो काफ़ी अरसे तक रहती हैं। ये बेहयाइयाँ अलहदा हैं, लेकिन इसका असल तरीका तो निकाह है। अब आप अपने तौर पे कोशिश जितनी कर सकते हैं अपने घर में निकाह जल्दी हो, वो तो आपके कंट्रोल में नहीं है। लेकिन आप लेकिन आप जब कल इस पोजीशन पे पहुँचे, मैं, आप, कि जब बात हमारे बच्चों के निकाह पे पहुँचे, इसका इरादा रखें सारे और कोशिश भी रखें कि जल्दी होगा और सादगी से होगा, क्योंकि माशरे की खराबियाँ बननी शुरू हो जाती हैं जब देर की जाती है। और ये भी हमारे माशरे की खराबी है कि एक लड़का अपने फ़ख्र से, आप में से भी शायद हो सकता कोई ऐसा हो, जो बड़े फ़ख्र से अपनी अम्मी, अपनी बहन के साथ इस बात का ज़िक्र कर रहा होगा कि मेरी फ़लानी सहेली है। इस पे ये आपको मैं कोई हैरान कुन बात नहीं बता रहा हूँ। बहनें फ़ख्र कर रही होंगी इस बात के ऊपर। ये हमारे माशरे का हिस्सा है। बल्कि कुछ तो ऐसी भी होंगी कि जिनकी अगर सहेलियाँ उनके भाई को पसंद करती होंगी तो वो बहनें इस बात पे फ़ख्र करती होंगी कि मेरा भाई मैं फैक्ट बता रहा हूँ आपको। हो सकता है कि सौ फ़ीसद घराने ऐसे ना हो, लेकिन बहुत सारे हैं। इनसिग्निफिकेंट नहीं है। मेजॉरिटी घराने ऐसे हैं जहाँ पर इस बात को पसंद किया जाता है कि मेरे भाई को इतनी लड़कियाँ पसंद करती हैं। हालाँकि इसी को अगर पलट के देख लें, एक भाई सोचे कि मेरी बहन को इतने लड़के पसंद करते हैं। नहीं, काबिल बर्दाश्त नहीं है ये बात। तो ये माशरे की खराबियाँ इस इस बीमारी को, इस इस ख्वाहिश को ख़राब करती जा रही हैं। तो एक तो एक तो इसका हल निकाह है, लेकिन वो अभी टॉपिक नहीं है। टॉपिक है कि आप अभी अपनी जवानी में, स्टूडेंट लाइफ में इससे बचने के लिए क्या कर सकते हैं। देखें, आप जब भी इस फेल में इन्वॉल्व होते होंगे, उसके कोई ना कोई फैक्टर्स होंगे जो वहाँ तक पहुँचाएँगे, जिसमें तन्हा होना भी शामिल है, जिसमें मोबाइल का होना भी शामिल है, जिसमें बंद कमरा होना भी शामिल है, जिसमें घर वालों का ज़्यादा ना पूछना भी शामिल है।
जब Tanhaai अवेलेबल है, कोई पूछने वाला नहीं है, तो गुनाह की तरफ इंसान बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और वो गुनाहों की तरफ शुरुआत शायद कुछ और बेहतर वीडियो से हो सकती है, लेकिन क्लिक करते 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 जितना इंसान के जज्बे पे कंट्रोल है उतने ज़्यादा क्लिक लगेंगे, जितना कंट्रोल कम है उतने कम क्लिक लगेंगे। लेकिन जब, अच्छा मैंने बहुत सीरियस मसला बता रहा हूँ, अगर इसको हंसी मजाक में टाल देंगे ना तो फिर वो मकसद ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इस बयान का मकसद शुगल लगाना नहीं था, ये वो बातें आपके सामने लाना था जो मुआशरे का हिस्सा हैं और हम उनको लिफ्ट नहीं करा रहे होते। ख़ास तौर पे जो हॉस्टल वाले लोग हैं उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उनका कमरा भी अकेला है और कुछ होते हैं जिनके वालिदैन समझते हैं शायद हमारा बच्चा अच्छा पढ़ लेगा, वो उसके लिए फ्लैट का बंदोबस्त कर देते हैं। कई स्टूडेंट हैं जो फ्लैट पे रह, फ्लैट्स पे लेके रह रहे होते हैं, क्योंकि फाइनेंशियली वेल ऑफ हो तो कहती जी बस फ्लैट लिया हुआ अकेला रहता हूँ। वो कितनी देर अकेला रहता है वो तो उसी को पता होगा। लेकिन आप जब तक निकाह तक नहीं पहुंचते आपको कुछ कंट्रोल्स स्टैब्लिश करने पड़ेंगे, आपको अकेला रहना अवॉइड करना पड़ेगा। देखें, शैतान के लिए सबसे ज़्यादा आसान उस गुनाह पे उकसाना है जिसकी इस वक्त शिद्दत सबसे ज़्यादा बनी हुई है। एक मजबूर गरीब बाप को रिश्वत लेने पे उकसाना बड़ा आसान है। एक स्टूडेंट को रिश्वत लेने पे क्यों उकसाएगा शैतान? एक गुस्से में भरे हुए खानदानी झगड़ों का शिकार मर्द को कत्ल करने पे शैतान उकसाएगा, खुश रहते हुए को थोड़ी उकसाएगा। मियाँ बीवी का झगड़ा होगा तो शैतान तलाक की तरफ उकसाएगा, खुश हंसने वालों को थोड़ी उकसाएगा। तो शैतान के लिए, शैतान बड़ा टेक्निकल चलता है, शैतान के लिए वो गुनाह करवाना बड़ा आसान होता है जिसकी तलब और माहौल बहुत साजगार हो। तो मेरे असेसमेंट के मुताबिक, क्योंकि आपकी उम्र से गुजर के आया हूँ, आप उससे हो सकता है इत्तफाक ना करते हों, लेकिन मेरे ख्याल में मेजॉरिटी इत्तफाक करेंगे कि इन सब जिस्मानी ज़रूरियात में से इस वक्त आपकी टॉप ऑफ द लिस्ट ये है। और जब आपके पास मौका बन जाता है तो फिर शैतान का बहकावा भी उसके मुताबिक हो जाएगा। शैतान कहेगा कि लाइब्रेरी में क्यों पढ़ते हो, अपने कमरे में जाके पढ़ो। शैतान कहेगा कि लैपटॉप बड़ा ज़रूरी है पढ़ाई के लिए। शैतान ये कहेगा कि ये जो यूट्यूब है या इंटरनेट है ये बड़ा ज़रूरी है, देखो कई दफ़ा अक्सर सर्च, सर्च करना पड़ सकता है। <laughs> अब वो आपको दिखावा होगा पढ़ाई का, लेकिन चूंकि मौका मिल गया, रिसोर्सेज मिल गए, ये बहुत ही ना होने के बराबर होगा कि कोई जवान लड़का हो, उसके पास Tanhaai भी हो, बहुत ऊंचा लेवल होगा तकवे का उसका, बहुत ऊंचा लेवल होगा कि Tanhaai हो, रिसोर्सेज हों, इंटरनेट पूरा फुल हो, माहौल हो और वो गुमराही की तरफ ना जाए। बहुत मुश्किल काम, बहुत मुश्किल काम। तो उसके लिए बच्चा आपको ना ये स्टेप्स लेने पड़ेंगे, लेकिन आप ये स्टेप्स सिर्फ तब लेंगे अगर आप अल्लाह को अथॉरिटी मानेंगे। क्योंकि ये हदीस का मैं मफहूम सुन रहा था, है तो बात बहुत सख्त अगर सोचने पे आए तो। एक हदीस का मफहूम है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे हिसाब से कि मेरी उम्मत के अल्फाज थोड़े भूल रहे हैं मुझे, लेकिन मफहूम उसका यही है, दो अलग अलग उस्तादों से सुना है <clears throat> कि उम्मत में ऐसे लोग आएंगे जो नेकियों के पहाड़ लेके आएंगे, लेकिन अल्लाह ताला उनके वो सारे अमाल ज़ाया करके उनको दोज़ख में फेंक देंगे। तो सहाबा ने फ़िक्र में अर्ज़ की कि अल्लाह के रसूल वो क्या ऐसा होगा ताकि हम उनसे बचें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनके जो Tanhaai k gunah हैं ये वो रीज़न है। क्योंकि देखिए अगर आपने मेरी बात माननी है तो मेरे सामने खड़े खड़े अगर बात मान लेनी है तो वो तो चलो मैं सामने हूं तो डर के मान लेंगे, जब मैं सामने नहीं हूं फिर बात मानेंगे तो ताल्लुक स्ट्रांग है ना। जब सामने नहीं हूं तो बात मानेंगे तो ताल्लुक स्ट्रांग है। या फिर इसको मैं ऐसे कह लेता हूं, सामने नहीं वाली बात मैं चेंज कर लेता हूं। आप मेरे सामने बैठे टेस्ट नकल कर रहे हैं और मेरा मुंह इधर है, अब आप नकल कर लेंगे, या चले मेरे साथ तो एक ताल्लुक बन गया, इन्विजिलेटर की बात कर लेते हैं। जब उसका मुंह इधर है तो फिर नकल हो सकती है ना। क्यों नकल कर रहा होगा वो?
वो नहीं देखा।
क्योंकि उसको पता है कि इन्विजिलेटर नहीं देख रहा। लेकिन कोई ऐसा मौका होगा जब अल्लाह नहीं देख रहे? नहीं, हो ही नहीं सकता। तो इंसान अगर सबसे छुप के Tanhaai में गुनाह कर रहा है तो वो गुनाह इसलिए कर पा रहा है क्योंकि उसको लग रहा है कि मुझे कोई नहीं देख रहा, हालांकि अल्लाह देख रहा है। इससे वो साबित क्या कर रहा है कि मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट लोग हैं, अल्लाह नहीं है। क्योंकि लोग देखते तो वो रुक जाता, अल्लाह देख रहे हैं फिर भी नहीं रुक रहा, तो फिर अल्लाह इंपॉर्टेंट ना, ना हुआ, फिर रब तो अल्लाह ना हुआ, फिर मालिक तो अल्लाह ना हुआ। तो Tanhaai k gunah अल्लाह ताला पर्सनल ले जाएंगे। अल्लाह के लिए पर्सनल लेने वाली बात है ये। यानी मैं आपसे कहूं कि भाई मैं देख रहा हूं, मेरे सामने तुम ये कर रहे हो, यानी तुम्हें फर्क ही नहीं पड़ रहा कि मैं देख रहा हूं। तो अल्लाह ताला कोई ऐसा मौका है ही नहीं, इनफैक्ट मौका क्या, कोई ऐसा एंगल नहीं है जहां से अल्लाह ना देख सके। हर तरफ कैमरे लगा दें, हर तरफ कैमरे लगा दें, हर जगह पर कैमरे लगा दें, फिर भी मेरा जो पांव चप्पल के अंदर है वो पांव कैमरे को नजर नहीं आ रहा।
चलो चप्पल में भी कैमरा लग गया, जो इस मोज़े के अंदर मेरा पाँव है वो कैमरे को नज़र नहीं आ रहा। चलो मोज़े के अंदर कैमरा लग गया, लेकिन कैमरे की भी बहरहाल कोई लिमिटेशन होगी, कहीं तो वो लिमिट खाएगा। कोई एंगल ऐसा नहीं है, कोई लम्हा ऐसा नहीं है जहां से चीज़ अल्लाह ताला से छुप सके। तो Tanhaai k gunah इसलिए इतने फैटल, इतने ख़तरनाक हैं कि Tanhaai में गुनाह करने वाला, इसका मतलब अल्लाह को लिफ्ट नहीं करवा रहा। तो बच्चों, Tanhaai से बचेंगे तो Tanhaai k gunahon से बचेंगे। दो काम करने पड़ेंगे, Tanhaai से अवॉइड करना पड़ेगा और अल्लाह पे ईमान को मजबूत करना पड़ेगा। अल्लाह पे ईमान मजबूत होगा तो अल्लाह की बात मानने वाले बनेंगे। अल्लाह पे ईमान कैसे मजबूत होगा? उन लोगों के साथ जुड़ें, उन महफिलों में बैठें जहां पर अल्लाह का जिक्र होता है, उन कामों में एंगेज हों जहां पर अल्लाह की फर्माबरदारी होती है। अल्लाह के नाफरमानी वाले कामों में पड़ेंगे, अल्लाह के नाफरमानी वाली महफिलों में बैठेंगे, तो फिर उसके असरात भी उसके हिसाब से होंगे। तो निकाह टॉप ऑफ द लिस्ट है, लेकिन वो आपके कंट्रोल में अभी नहीं है। Tanhaai से अवॉइड करना है। अब वो अवॉइड कैसे करना है ये आपने अपने अपने हालात देखने हैं। लेकिन अगर कोई ये सोचता है कि मैं कंट्रोल कर लूंगा, तो अगर कंट्रोल कर लेना होता तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कभी भी ना भागते, क्योंकि वो तो नबी हैं, उनसे ज़्यादा कंट्रोल आम इंसान का तो हो ही नहीं सकता। वो भी भागे हैं वहां से, और चूंकि वो नबी हैं, अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। देखें, नबी पे तो धब्बा आ ही नहीं सकता ना, नबी तो अल्लाह ताला के एजेंट हैं, उन पे तो धब्बा आ ही नहीं सकता, उन पे धब्बा तो अल्लाह पे धब्बा हो जाएगा। तो नबी में तो ये, ये खामी हो ही नहीं सकती थी कि उनसे ये गुनाह हो जाता, हो ही नहीं सकती थी। जिन नबियों से भी खताएं हुई हैं वो हमें सिखाने के लिए हुई हैं, गुनाह नहीं हुए हैं। नबियों से गुनाह नहीं होते हैं। अल्लाह ताला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बचा ही इसलिए रहे हैं कि उनके नबी होने पे धब्बा ना आ जाए। लेकिन हमारे लिए क्या मैसेज है? भागो। वो वहां बैठ के दावत नहीं देने लग गए थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या बता रहा हूं। ज़ुलैखा के वो घर में हैं, ज़ुलैखा के कंट्रोल में हैं, सारे कमरे वगैरह सब ज़ुलैखा के कंट्रोल में हैं। और वो अल्लाह ताला डायलॉग भी फरमा रहे हैं कुरान पाक में कि यूसुफ आओ, और वो भाग रहे हैं वहां से। तो Tanhaai से भागना है। तो इस वक्त आपकी एज में जो, जो आपकी एज स्पेसिफिक बयान रखा था मैंने, आपकी एज में इस वक्त सबसे बड़ा मसला Tanhaai k gunah है, Tanhaai से बचना है। अब वो कैसे बचना है उस पर मुख्तलिफ मेजर्स दिए जा सकते हैं। आप अकेले कमरे में वक्त कम से कम गुजारें। जब अकेले वक्त गुजार रहे हैं मोबाइल पास ना रखें। कोशिश करें कि अगर बहुत मजबूरी ना हो तो स्मार्टफोन ही ना रखें अपने हाथ में।
ज़रूरी होता है, ठीक है, हमारी आजकल की एजुकेशन इससे इतनी लिंक हो चुकी हुई है, लेकिन क्या हर वक्त किताब, कैलकुलेटर, बैग आपके पास होता है? नहीं तो फिर मोबाइल भी दूर रखा जा सकता है, क्योंकि स्मार्टफोन की जस्टिफिकेशन पढ़ाई है ना। आप लोगों ने अपने घर वालों को स्मार्टफोन की जस्टिफिकेशन क्या दी है? पढ़ाई है, जी लेक्चर लेने होते हैं। तो पढ़ाई के लिए जितना स्मार्टफोन ज़रूरी है उतना रजिस्टर, पेन, कैलकुलेटर ये भी ज़रूरी है। तो वो तो वॉशरूम में नहीं साथ जाता ना, पेन रजिस्टर नहीं जाता ना साथ, तो मोबाइल क्यों चला जाता है? तो स्मार्टफोन अगर आप उसको पढ़ाई से ही लिंक रखते हैं, क्योंकि व्हाट्सएप में सर ने नोट्स शेयर करने होते हैं, तो स्मार्टफोन को अपने से दूर रखने की कोशिश कर लें। हम सारे, हम सारे, मैं भी इंक्लूडेड हूं। और बल्कि मैंने जब ये बयान करने का सोचा था, ये Tanhaai k gunahon के ऊपर, इस बयान देखें अल्लाह ताला ने पर्दा रखा होता, वरना मैं भी इंतहाई गुनाहगार इंसान हूँ। देखें नबियों के अलावा कोई भी गुनाहों से दूर नहीं है। ये अल्लाह का पर्दा है कि आप लोग मेरी इज्जत करते हैं। अल्लाह अगर लोगों के पर्दे खोलना शुरू कर दे, कोई पता नहीं आपके वालिद इस तरह के इंसानों के आप उन पर थूकने भी पसंद ना करें। ये तो अल्लाह ने पर्दे रखे हुए हैं। मेरे सिर्फ इस सोच से ही कि मैंने इस पे बयान करना है, पिछले दो तीन दिन से मेरे कई Tanhaai k gunah हैं जो अवॉइड हो गए, इस फिक्र के साथ कि यार मैं किस मुंह से जाके बच्चों को नसीहतें करूंगा। जो जो नसीहतें मैंने सोची थी मैंने उनको अवॉइड कर, मैंने उनको अपनाना शुरू कर दिया। तो जब अल्लाह का बोल बोला जाएगा, जब दावत का काम दिया जाएगा, तो फिर इंसान के अंदर इस तरह के स्टेप्स लेने में मदद आनी शुरू हो जाएगी अल्लाह की तरफ से। तो Tanhaai से अवॉइड करना शुरू कर दें। इसके मेजर्स लिए जा सकते हैं। मोबाइल कोशिश करें कि Tanhaai में पास ना हो। लेक्चर लेने हैं, कोशिश करें लाइब्रेरी में बैठ के लेक्चर लें। घर में कंप्यूटर है, कोशिश करें कि वो कंप्यूटर लिविंग रूम में होना चाहिए, बेडरूम में नहीं होना चाहिए, लिविंग रूम में होना चाहिए। कोशिश करें कि कंप्यूटर का जो रुख है वो घर वालों की तरफ होना चाहिए। जितने अब तो खैर रिवाज नहीं है, किसी दौर में इंटरनेट क्लब्स का दौर होता था, इंटरनेट कैफ़े, ये नाइन्टीज़ टू थाउजेंड्स की बात है। वो इंटरनेट कैफ़े खाली पड़ा होता था जिसमें सारे कंप्यूटर्स सामने लगे होते थे, वो खाली पड़ा होता था। लेकिन जिनमें कैबिन्स होते थे वो हर टाइम भरा होता था। और अगर कैबिन ना भी सही, लेकिन कंप्यूटर्स दीवार की तरफ रुख होते थे और उनके साइडों पे अच्छी खासी दीवार खड़ी होती थी, वो इंटरनेट रश से भरे होते थे। तो कोशिश करें कि जो घर में कंप्यूटर इस्तेमाल हो रहा है वो पब्लिकली अवेलेबल हो। और <clears throat> अगर कोई बड़ा भी इस बात को सुन ले तो वालदैन अपने बच्चों के साथ इन्वॉल्व रहें, अपने बच्चों से पूछते रहें, उनसे हिसाब किताब लें। अच्छा, हिसाब किताब भी तरीके से लें। अगर वो बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएंगे तो फिर वहाँ से झूठ बोलने के मौके निकलने शुरू हो जाते हैं। ये वालदैन ने सोचना है कि उन्होंने किस तरह हिकमत बसीरत के साथ अपने बच्चों के साथ मामलात रखने हैं। आप अपनी पढ़ाई के दिनों को याद रख लें, हो सकता है कि आपकी वो क्लासेस जिनमें आपके वालिद, वालदा, बड़ा भाई, बड़ी बहन आपकी पढ़ाई में इंटरेस्ट लेते थे, आपकी उस क्लास में मार्क्स भी अच्छे आए थे, और जब उन्होंने पूछना छोड़ दिया तो आप लोगों ने पढ़ना भी छोड़ दिया होगा। क्योंकि कितने को स्टूडेंट होंगे जो अपनी मेहनत से पढ़ते होंगे, नहीं, वो सर पे होता है तो पढ़ते हैं। तो वालदैन, बड़े बहन भाइयों को चाहिए कि वो इन चीज़ों पे नज़र रखें कि कौन कितनी देर से पढ़ रहा है, क्या कर रहा है रूम के अंदर, किन लोगों के साथ उठ बैठ रहा है, बाहर गया तो किस वजह से गया, ये मेजर्स रखने पड़ेंगे। क्योंकि अगर नहीं रखेंगे, जब सुपरविजन ख़त्म हो जाएगी तो बंदा जाने और शैतान जाने, फिर वो बंदा कंट्रोल में नहीं रहेगा। तो आप बेटा अकेले रहने को जितना अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि Tanhaai, मैंने आपको हदीस बयान की है, Tanhaai k gunah इतने सेंसिटिव हैं, इतने सेंसिटिव हैं कि नेकियों के पहाड़ पहाड़, क्योंकि अगर गौर करें, जब मैंने भी इस हदीस में गौर किया तो अल्लाह ताला की ज़ात चैलेंज हो रही है। Tanhaai k gunah में अल्लाह की ज़ात चैलेंज हो रही है। हम अल्लाह को ये शो कर रहे हैं कि अल्लाह आपका देखना हमें मैटर नहीं कर रहा, हमें लोगों का देखना मैटर कर रहा है। तो ये तो बहुत बेअदबी वाली बात हो गई है। तो इसलिए ये बहुत सेंसिटिव मैटर है। तो इसमें Tanhaai k gunahon को अवॉइड करने के लिए एक तो अपनी तन्हाइयाँ अवॉइड करें, दूसरा जो फैक्टर्स इनकी तरफ बढ़ाते हैं, देखें स्टेडियम नहीं बंद करना, रास्ते भी बंद करने हैं, उनमें एक बहुत बड़ा फैक्टर है नज़र। जब चलते फिरते हमारी नज़रें, अच्छा ये उस लड़की का कसूर है, उस लड़की का मामला है कि उसने अपने आप को कवर नहीं किया, लेकिन मेरा मामला ये है कि मैंने देखा क्यों उसकी तरफ। उस लड़की का गुनाह उसके साथ है, मेरा गुनाह मेरे साथ है, मैंने क्यों देखा उसकी तरफ। तो चलते फिरते अपनी नज़रों की हिफाजत करने वाले बन जाएं। देखें जब आप किसी तरफ कदम बढ़ाते हैं ना, और अल्लाह की रज़ा के लिए बढ़ाते हैं हम सब, तो अल्लाह की मदद आनी शुरू हो जाती है। एक स्टूडेंट जो टीचर से बार बार पूछता है और मुश्किल सवाल कर रहा होता है, टीचर को नज़र आ रहा होता है कि बच्चा मेहनत कर रहा है, टीचर कई बातें उसके कहे बगैर भी उसको बताना शुरू कर देता है, उसके कई सवाल उसके कहे बगैर बताना शुरू कर देता है। सवाल कर रहा होगा, टीचर कहेगा नहीं ऐसे नहीं ऐसे कर लो, ये ज़्यादा बेहतर है। जब स्टूडेंट अपनी एक टेंडेंसी शो करेगा कि सर मैं सीखना चाहता हूं, सर क्यों नहीं सिखाएंगे, लेकिन जो इस जज्बे के साथ कि सर को तो कुछ नहीं आता, मैंने तो गलत साबित करने के लिए सवाल पूछने, फिर सर जवाब नहीं दे रहे होते। तो जब अल्लाह ताला को ये लगेगा कि बंदा अल्लाह की तरफ बढ़ना चाहता है, अल्लाह की रजामंदी के लिए स्टेप्स लेना चाहता है, तो बेटे अल्लाह क्यों नहीं मदद करेंगे। तो इसका तहिया करें सारे कि हम सब अपने Tanhaai k gunahon से बचने के लिए तकवा तो स्ट्रांग करना ही है, वो मैयर्स लेने हैं जो हमें उन गुनाहों तक लेके जाते हैं। कमरा अकेला अवॉइड करना है, नज़रों की हिफाजत करनी है। नज़रों की हिफाजत सिर्फ और सिर्फ बाहर चलते हुए नहीं है, मोबाइल के ऊपर भी नज़रों की हिफाजत ही है। जो जगह जगह बड़े बड़े बोर्ड्स लगे हुए हैं वहाँ भी नज़रों की हिफाजत ही हो रही है। आप कॉलेज आते हैं, आप क्लास में बैठते हैं, यानी हमारे माशरे के अंदर इस वक्त कोई जगह ही ऐसी नहीं कि आप नज़र की हिफाजत नहीं कर सकते, आपको ना करनी पड़े, करनी पड़ेगी। आपने आगे आर्टिकल्स में जाना है, आपको नज़रों की हिफाजत करनी पड़ेगी। आपने आगे एक एक कमरे के अंदर लड़का लड़की इकट्ठे बैठे हुआ करेंगे, असाइनमेंट्स ऐसी हुआ करेंगे आर्टिकल्स में। छोटी असाइनमेंट होगी, टीम में दो लोग होंगे, लड़का होगी लड़की होगी, ऐसे भी असाइनमेंट्स होंगी। अब वहाँ पर आपको नज़रों की हिफाजत करनी पड़ेगी। कई क्लाइंट्स होंगे जो बहुत दूर दूर के भी होंगे, पिक एंड ड्रॉप होगी, गाड़ी लेने आती है, गाड़ी छोड़ने जाती है, आधा घंटा पौना घंटा एक घंटा सफ़र साथ हो रहा होगा, बहुत मौके मिलेंगे। बल्कि इसकी एक एक्सट्रीम सिचुएशन जो होती है कि सेकेंडमेंट्स पे दूसरे मुल्कों में भेजा जाता है, और दूसरे मुल्कों में जब भेजा जा रहा होता है तो दूसरे शहर में आके अम्मा बाबा का लिहाज नहीं रह जाता, तो दूसरे मुल्क में जाके क्या होगा। तो इसलिए आपको जगह जगह ज़िंदगी में मौके मिलेंगे। नज़रों की हिफाजत बड़ी ज़रूरी है। Tanhaai को अवॉइड करना है, नज़रों की हिफाजत करनी है, और उस माहौल में उन लोगों के साथ उन एक्टिविटीज़ में जुड़ना है जो अल्लाह पे ईमान को बढ़ाने वाली एक्टिविटीज़ हों। और सबसे आखिरी बात और सबसे ज़रूरी बात, अल्लाह बहुत रहीम है। आज तक जितनी भी गंदगियां हो गईं, जितने भी गुनाह हो गए, शैतान ये कहता है कि किस मुंह से अल्लाह के पास जाओगे, इतने गंदे तुम काम कर चुके हो, इतनी गंदगियां कर चुके हो कि किस मुंह से अल्लाह के पास जाओगे, तो इसी मुंह के साथ जाएंगे। अल्लाह ने कुरान पाक में बारहा फरमाया है कि तुम गंदगियां गुनाह कर करके आसमानों तक पहुंचा दो, लेकिन अगर सच्चे दिल से तौबा कर लो, अल्लाह सब माफ़ कर देंगे, सब माफ़ कर देंगे। जब इंसान एक गुनाह, ये भी एक हदीस का मफहूम है, जब इंसान एक गुनाह करता है ना तो उसके दिल के ऊपर एक स्याह डॉट लग जाता है, फिर वो और गुनाह करता है, फिर dot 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 dot. अगर मैं यहाँ डॉट लगाना शुरू कर दूँ तो आस्ता आस्ता जगह भर चुकी होगी। तो एक वक्त ये आता है कि उसका दिल स्याह हो चुका होता है, उस वक्त उसके दिल के अंदर ईमान दाखिल नहीं हो पाता, फिर वो शैतान का बंदा बन जाता है, फिर वो शैतान के ताबे चलता है। हाँ, जब तौबा की सब धुल जाएगा, बिल्कुल सा, अल्लाह नहीं रखते बातों का बोझ, माफ़ तो फिर माफ़, लेकिन तौबा करते कैसे हैं? देखें, तौबा की शराइत में शर्मिंदा होना शामिल है, और आप अगर अपने ऊपर लगा के देखेंगे ना तो आप तौबा मान लेंगे, मतलब आपको तौबा समझ आ जाएगी। आपको किसी ने नुकसान पहुंचाया है, आप उसकी सॉरी कब कबूल करेंगे?
शर्मिंदा होगा। और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि शर्मिंदा है या बस ऐसे मुँह पे कह रहा है। तो जब हमें अंदाज़ा हो जाएगा तो अल्लाह को नहीं अंदाज़ा होगा। शर्मिंदा होगा, चलें ठीक है, शर्मिंदा हो गया, फिर बस शर्मिंदा हो गया काफ़ी। माफ़ी मांगेगा आपसे। और अच्छा दोबारा ना करें में क्या शामिल है? ये वो तो फ्यूचर है।
कमिटमेंट शो करेगा।
हैं? कमिटमेंट कैसे शो करेगा?
कोशिश करेगा। कोशिश करेगा।
कुछ ना कुछ उसके लिए स्टेप्स लेगा। जैसे अगर आपने, अगर आपका मोबाइल किसी ने छीन लिया है और उसके बाद कह रहा है सॉरी यार सॉरी, मोबाइल वापस भी करेगा, मोबाइल भी वापस करेगा, स्टेप्स लेगा। तो अल्लाह से तौबा करने का भी यही तरीका है कि हम शर्मिंदा होंगे, जितने मर्जी गुनाह किए हों शर्मिंदा होंगे, अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे और आइंदा ना करने का वादा जिसमें शामिल हैं स्टेप्स। अगर मेरे लैपटॉप में गंदी मूवीज़ पड़ी हुई हैं तो मेरे तौबा के अंदर उनको डिलीट करना भी शामिल है, सिर्फ क्लोज करना शामिल नहीं है कि मैं आइंदा नहीं देखूँगा, नहीं, डिलीट करना शामिल है। क्योंकि अगर मैं डिलीट नहीं कर रहा तो मैं क्यों डिलीट नहीं कर रहा? क्योंकि मेरा इरादा है दोबारा देखने का, इसलिए डिलीट नहीं कर रहा। तो डिलीट करना भी शामिल है। अगर आपके कहीं ताल्लुकात हैं लड़कियों के साथ, बेशक आप कहें कि नहीं नहीं सर, बस हम सिर्फ हम जस्ट दोस्त हैं, हम बस ऐसी कैजुअल बात करते हैं, तो खैर आप अभी उस स्टेप तक अल्टीमेटली पहुँच ही जाएँगे। आप नहीं पहुँचेंगे तो आपकी वजह से और कोई ना कोई ज़रूर पहुँच जाएगा। तो इस ताल्लुक को फ़ौरन ख़त्म करें। अगर आप ये समझते हैं कि नहीं सर मैं मैसेज करके समझा दूँ कि मैं आइंदा बात नहीं करूँगा, फिर वो कहेगी क्यों? वो असल में ना बात यह है कि ये बुरा <laughs> तो अगर आप इस तरह की एक्टिविटीज़ में एंगेज हैं, मैं देखें फिर बहुत सीरियस बात कर रहा हूँ, अगर इस तरह की एक्टिविटीज़ में एंगेज हैं तो उनको फुल स्टॉप फ़ौरन लगाना पड़ेगा, फ़ौरन कट ऑफ करना पड़ेगा। समझा नहीं सकते आप कि नहीं नहीं वजह ये है। आप अगर अच्छा शैतान क्या उसमें धोखा देगा? शैतान ये कहेगा कि भाई बता तो देते, परेशान होगी, दिल टूट जाएगा, देखो कितना मस्त, कितना गुनाह वाला काम है किसी को तकलीफ पहुंचाना। यही है ना, किसी को नुकसान पहुंचाना गुनाह वाला काम है। देखिए मैं अगर कोई चीज़ बताने के लिए मजाक बीच में ले आऊं तो वो मेरा स्टाइल है, आप जब मजाक में ले जाएँगे ना तो फिर इधर निकल जाएगा। ये शैतान कहेगा कि उसको तकलीफ पहुंचेगी, उसको तकलीफ पहुंचेगी तो गुनाह होगा। इस शैतान के धोखे से बचने के लिए आप फ़ौरन इमेजिन करें अपनी बहन को कि आपकी बहन का किसी लड़के के साथ ताल्लुक है और वो लड़का कट ऑफ करना चाह रहा है। आप क्या चाहेंगे? हो गई बहन से गलती, आप क्या चाहेंगे कि वो आपकी बहन से बात करके तसल्ली से समझा के फिर कट ऑफ करे या दफ़ा हो फ़ौरन? फ़ौरन दफ़ा हो, क्योंकि अगर वो बैठ के समझाने लग गया बात फिर शुरू हो जाएगी। तो बेटा कट ऑफ़ फ़ौरन करना पड़ेगा। इसमें ये धोखा है शैतान का कि उसको तकलीफ़ होगी। उसने क्यों की, की थी ऐसी पुट्ठी हरकतें? उस लड़की ने ही क्यों ऐसी पुट्ठी हरकतें की थी? तो ये तो उसके लिए अच्छा हो गया कि आपको हिदायत मिल गई। उसके लिए अच्छा हो गया तो ये उसका नुकसान नहीं है, उसका फ़ायदा है। तो इसलिए अगर आप इस तरह के रिलेशनशिप्स में इन्वॉल्व हैं, मेरे बच्चों उसको फ़ौरन ख़त्म कर दो, फ़ौरन के फ़ौरन ख़त्म कर दो। और अल्लाह ताला से तौबा करने के लिए अल्लाह से माफ़ी मांगना, शर्मिंदा होना, मैं ये नहीं कह रहा कि अभी यहाँ पर हम दुआ करेंगे, ये सब फॉर्मल हो जाएगा, मेरे से ऐसे नहीं होगी, ना ही शायद आपसे होगी। लेकिन आज ही रात तय करें, मैं भी और आप भी, आज ही रात, इसको डिले नहीं करना, आज ही रात ईशा के बाद करना है, ईशा के बाद कर लें, जब कहीं कौम मौका मिले, क्योंकि जब अंधेरा होगा ना तो फिर ज़्यादा ताल्लुक जुड़ सकेगा अल्लाह से। लेकिन इसको आज का टारगेट करिए। इस पॉइंट पे बात ख़त्म कर रहा हूँ कि अल्लाह बहुत रहीम है। आज की डेट का टारगेट रखिए कि आज तौबा करके अल्लाह से माफ़ी मांग के ज़िंदगी में आगे बढ़ना है और आप यकीन रखें अल्लाह माफ़ कर देंगे, पक्का माफ़ कर देंगे। तो आज तौबा पे इस ज़िंदगी को मज़ीद आगे बढ़ाएँ और उस तौबा में स्टेप्स भी शामिल हैं जो स्टेप्स लेने। Tanhaai से अवॉइड करना जो स्टेप्स मैंने बताए वो स्टेप्स ज़रूरी हैं, वो स्टेप्स लेने हैं। ठीक है, हम, मैं भी इंक्लूडेड, हम इस पे अपने तौर पे इरादा कर रहे हैं कि आज की रात जैसे ही मौका मिलेगा हम तौबा पे ही ये दिन का एंड करेंगे। चलें, अब आपकी तरफ से कुछ सवाल हैं तो उसका आंसर अपनी जितनी भी औकात हैसियत हुई आंसर करने की कोशिश कर लेता हूँ। जी,
अस्सलाम सर।
वालेकुम अस्सलाम।
सर मेरा एक सवाल है कि हमें ये कंसेप्ट
अच्छा, मैं फिर बता दूँ, मैं मुफ्ती Nasir Abbas नहीं हूँ, बहुत गहरे कोई शरई सवाल मत करिएगा।
ओके जी सर।
जी
सर मैं ये पूछ रहा हूँ कि हमें ना बचपन से यही कंसेप्ट दिया गया कि अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, अल्लाह हमारे गुनाह माफ़ करने वाला है। तो क़हार भी अल्लाह का नाम है, अज़ाब दे, अज़ाब देने वाला। तो मैं इस कॉन्टेक्स्ट में पूछना चाह रहा हूँ कि जब हम ये सोचते हैं कि अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है तो हम बहुत ज़्यादा गुनाह और ज़्यादा गुनाह करते हैं कि चलो यार अल्लाह माफ़ कर देगा। अगर हमें इस पे ज़्यादा फोकस किया जाए कि अल्लाह क़हार भी है, अज़ाब देने वाला भी है, तो मेरा मानना यह है कि हम अपने गुनाहों को कम कर देंगे। क्यों मैं आ, मतलब अपने गुनाहों से इसलिए ज़्यादा बाज़ आया हूँ कि मैंने मुझे अल्लाह का डर था कि अल्लाह ताला अज़ाब देंगे। अल्लाह इस तरह से सर मैं कुछ बताना चाह रहा हूँ।
अच्छा, बस यही पॉइंट है।
जी।
<clears throat> अच्छा, अब सवाल ये है जी, जो जिन जो लोग वीडियो भी देख रहे हैं कि जब हम अल्लाह ताला की ये खसूसियत बताते हैं कि अल्लाह ताला रहमान है, रहीम है, अल्लाह गफूर रहीम है, तो फिर हम और इस बात के लिए चौड़ हो जाते हैं कि चलो फिर खुल के गुनाह करो। हमें इस पर फोकस करना चाहिए कि अल्लाह ताला क़हार भी है, हमें इस पर फोकस करना चाहिए। सवाल ये है, नबियों की अल्लाह ताला ने कुरान पाक में, हाफ़िज़ कुरान भी होगा, दो उनके लिए अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, उनकी दो सिफ़ात बताई हुई हैं। किस लिए आए हैं वो?
खुशखबरी के लिए और डराने के लिए। हमारा जो आफ्टर लाइफ है, जो मौत के बाद की ज़िंदगी है, वो कौन सी दो मंजिलें हैं? जन्नत है और दोज़ख है। अब ये दो ही तरीके हैं। इंसान को मोटिवेट करने के दो ही तरीके हैं। जिसको खुशखबरी सुना के मोटिवेट किया जा सकता है, उसके लिए ये तरीका है। और जिसको डरा के मोटिवेट किया जा सकता है, उसके लिए डराने वाला तरीका है। ये देखना पड़ता है कि ये किसके लिए अप्लाई होना है। जो दिल में खैर रखता होगा, वो अल्लाह ताला की मोहब्बत करने वाली सिफ़त, रहमान वाली सिफ़त, देने वाली, माफ़ करने वाली सिफ़त, यही मोटिवेट कर जाएगी उसको। और जो डंडे खा के ही चलेगा, उसको फिर दोज़ख से डराना पड़ेगा। ये दोनों मिला के चलाने पड़ेंगे, क्योंकि अगर सिर्फ डराने वाली सिफ़त आ जाएगी तो आ, मैं कॉस्ट की मिसाल देता हूँ। <coughs> अगर मैं किसी चैप्टर के बारे में शुरू से ही ये कहना शुरू कर दूं कि इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है, तो क्या होगा? समझ नहीं आएगी, आप लोग डीमोटिवेट हो जाएंगे, छोड़ देंगे। कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको उनके वालदैन, तू तो है ही शैतान, तू तो है ही ऐसा, तुझे तो कभी समझ आनी नहीं है। वो बच्चा कहता है अच्छा ऐसे तो फिर ऐसे ही सही। तो जब इंसान को ये मैसेज दिया जाएगा कि अल्लाह ताला तो है ही कहार, जैसे अक्सर मैंने देखा है फैमिली में भी कि छोटा सा बच्चा है, तीन चार साल, बेटा नहीं करो अल्लाह ज़बान जला देंगे तुम्हारी, नहीं करो अल्लाह ताला तुम्हारे पाँव जला देंगे। अब उस बच्चे को अल्लाह की पहचान ही क्या कराई जा रही है? बच्चे को लगता है शायद कोई जालिम करेक्टर है, क्योंकि बच्चे ने तो फिल्में ड्रामे देखे होते हैं ना, बच्चे को लगता है कोई ऐसा जालिम करेक्टर है, तो फिर वहां से वो बागी होता है। वो कहता है अल्लाह जब इतना जालिम है तो फिर ये तो फिर सब निज़ाम बेकार है। फिर उसमें जब बड़ा होता है तो जो इथिज़म की तरफ जा रहा होता है कि भाई देखो अगर अल्लाह इतना ही प्यार करता है तो दोज़ख में क्यों डालेगा, वो उससे अल्लाह से और दूर होना शुरू हो जाता है। तो अल्लाह ताला की रहमत वाली सिफ़ात भी हैं, कहार वाली सिफ़ात भी हैं, रखना तो उनका बैलेंस पड़ेगा। लेकिन अल्लाह ताला ने यह फरमाया है कि जो अल्लाह ताला की रहमत है, जो अल्लाह की रहमत वाली सिफ़त है, वो अल्लाह ताला की कहार वाली सिफ़त पे गालिब है। कोई बॉलर अगर हो और वो छक्के छक्के भी मार लेता हो, जैसे अब्दुल रज़ाक तो खैर प्रॉपर ऑलराउंडर था ना, वसीम अकरम है, वसीम अकरम ने बड़े छक्के मारे हैं और उसका हाईएस्ट स्कोर इवन 200 प्लस भी है, लेकिन वसीम अकरम की पहचान क्या है? बॉलर की। हालांकि मारा उसने छक्के बहुत होंगे, लेकिन बॉलर की पहचान है। कई बैट्समैन ऐसे होंगे जिनकी कई विकटें होंगी, लेकिन उनकी पहचान क्या है? बैट्समैन। तो किसी की पहचान वो बनती है जो उसकी सिर्फ डोमिनेट करती है। तो अल्लाह की सिर्फ चूंकि रहीम होना डोमिनेट करती है, तो हम लोग पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम।
यानी हम कहते हैं अल्लाह के नाम से हम काम शुरू कर रहे हैं जो रहमान और रहीम है। यानी अल्लाह की पहचान ही रहमान रहीम बन गई। तो अल्लाह ने भी इसका मिजाज यही दिया कि मेरी रहमत से मायूस नहीं होना, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ने बारहा फरमाया है कि जब मेरा बंदा मेरे बारे में पूछे तो मैं मैं करीब हूँ। जब तुम्हारे गुनाह अंबार लग जाएँ, मैं तौबा कबूल करने वाला हूँ, तवाब रहीम हूँ मैं मैं माफ़ करने वाला हूँ, मैं माफ़ करने वाला हूँ, ताकि लोग डीमोटिवेट ना हो। तो इसलिए दोनों सिफात चलानी पड़ती हैं। ये देखना पड़ता है कि जिसको समझाया जा रहा है वो किस मिजाज का है।
लेकिन मेजोरिटी तो यही पॉजिटिव सेंस में ही बताया जा रहा होता है। तो इस वजह से
नेगेटिव सेंस, नेगेटिव तो नहीं, खैर नेगेटिव का वर्ड ही ठीक है।
नहीं नहीं मैं वो कह रहा हूँ
नहीं नहीं, मैं अपने अल्फाज ही वापस ले लिए कि ये पहलू भी बताना चाहिए।
चाहिए सर नहीं।
बाप को, ये भी एक हदीस का मफहूम है, मुझे उसके अल्फाज नहीं याद हैं, कि जो डंडा है ना वो दीवार पे लटकता रहना चाहिए। बाप के लिए, औलाद की तरबियत के लिए डंडा दीवार पे लटकता रहना चाहिए। ज़रूरी है बच्चे को कि बाप पिटाई भी लगाने वाला, ये उसकी तरबियत के लिए ज़रूरी है। तो जहाँ पर सख्ती वाला एलिमेंट दिखाना होगा ज़रूरी है। कुरान पाक का आखिरी पारा पढ़ के देखें, कुरान पाक के जो तीसवें पारे की सूरतें हैं ना, उन सूरतों का तर्जमा पढ़ के देखें। हर सूरत, क्यों जी हाफिज़ साहब, तीसवें पारे की सूरतें, तीसवें पारे की आखिरी पारा, तकरीबन सारी सूरतें, क्या मैसेज है उनमें? क़यामत। अच्छा चले, क़यामत, तबाही हो जाएगी, ज़लज़ला आ जाएगा। तो अल्लाह ने जहाँ डराना था वहाँ डराया भी ज़ोरदार है, लेकिन डीमोटिवेट ना हो जाए तो इसलिए रहीम वाली बात भी है। तो ये तो हिकमत बसीर से चलानी पड़ेगी बात, ये तो मैंने पूरा बयान ही कर दिया इस बात पे। हाँ जी, और कोई सवाल? जी।
सर वो आपने स्टेप्स में बताया था ना कि एक तन्हा ना रहा करें। तो सर बाज़ औक़ात हमारे स्टूडेंट्स की मतलब इन्वायरमेंट ऐसा क्रिएट करते हैं पहले स्टडी के लिए कि डिस्टर्बेंस ना हो, अलग कमरे में दरवाज़ा भी बंद करके पढ़ते हैं कि बाहर से शोर ना आए।
हम्म।
सर फिर इस सिचुएशन में
नहीं, मैंने आपसे कहा है कि तन्हा रहना अवॉइड करें, और उसके अलावा एक और बात भी की थी कि मोबाइल दूर रखें। और अगर मोबाइल देखें, बात तो यह है कि आपको स्टेप्स लेने हैं तो लेने पड़ेंगे। आपको पढ़ाई के लिए कोई वीडियोस चाहिए थी, कुछ डाउनलोड करना था, पब्लिक प्लेस में डाउनलोड कर लें, वाईफाई डिवाइस बंद कर लें, मोबाइल से सिम निकाल लें। स्टेप्स लेने वाली बात है ना। जब पढ़ने बैठें तो इंटरनेट बंद करके बैठें, और ऐसा बंद करके ना बैठे कि ऐसे करके फिर दोबारा ऑन हो जाए। वो डिवाइस तार शार निकाल के लपेट के फिर बैठें, क्योंकि अगर मेजर्स लेना चाहेंगे तो ये काम कर पाएंगे। अब अगर इंसान करना चाहे ना तो मोबाइल में से ये इंटरनेट वगैरह सब अवॉइड हो सकता है। पढ़ाई के टाइम पे मोबाइल लेके भी आप बैठ सकते हैं। आप क्लासेस के अंदर मोबाइल लेके बैठे होते हैं और पर जैसी कोई नोटिफिकेशन आती है ऊपर से उसको नीचे करते हैं, बात कर रहा है टीचर, आप कहीं से कहीं, कहीं से कहीं, कहीं से कहीं निकल जाते हैं। तो इसलिए अकेला रहना को मैं नहीं कह रहा कि ना रहें, अब आप आए ही रहने के लिए अकेले हैं पढ़ने के लिए, तो अवॉइड कैसे कर सकते हैं। लेकिन उसमें जो मेजर्स लिए जा सकते हैं वो यही है, मोबाइल अवॉइड करें, लैपटॉप अवॉइड करें, इंटरनेट अवॉइड करें, ये स्टेप्स लिए जा सकते हैं। अकेले पढ़ना है बिल्कुल अकेले पढ़ें, लेकिन फिर ये गैजेट्स अपने साथ ना रखें।
जी।
सर ये एक ज़रा डिफरेंट क्वेश्चन है मतलब इस Tanhaai वगैरह से निकल के कि अगर वैसे किसी शख्स से डिस्कशन हो रही है और वो कहता है कि मेरी तस्कीन ऑपोजिट जेंडर में नहीं है, सेम जेंडर में है, मतलब डिस्कशन कोई बंदा कर रहा है और वो कह रहा है कि मुझे अगर तस्कीन ही ऑपोजिट जेंडर में मिलती, मुझे तो मेरे सेम जेंडर में मिलती है, होमोसेक्सुअलिटी मेरी चीज़ है, तो अब सर उस बंदे को मतलब अब क्या बंदा कहे कि लाइक मतलब अब उस उसका जब वो निज़ाम ही उस तरह चल रहा है तो उस बंदे को मतलब राह हदायत की तरफ बंदा किस तरह लेकर आएगा? तो फिर।
अच्छा, सवाल ये है कि अगर कोई इंसान जिसमें ख्वाहिश है ही अपनी जिन्स में, तो उसका क्या कसूर है या उसके लिए क्या किया जा सकता है? इसकी मैं डिटेल तो नहीं जानता कि उनमें ख्वाहिश क्या पैदाइशी होती होगी या माहौल से डेवलप होती होगी, इस पर तो मैं नहीं कुछ कह सकता। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि कहीं ना कहीं माहौल असरअंदाज होता होगा, कहीं ना कहीं उसके असरात आते होंगे, क्योंकि ऐसे ही किसी बच्चे में ऐवें ये ख्वाहिश आ जाएगी, नहीं, नहीं होगा इस तरह। ये जो हमारे सामने मीडिया पहुंचा है, जिनमें इंटरनेट, वीडियोस, पिक्चर्स, सारी किताबें शामिल हैं, प्रिंट मीडिया भी शामिल है, इस तस्कीन को पूरा करने के लिए जो तरीके हम तक पहुँचे हैं वो गैर फितरी तरीके हैं, बहुत सारे, कई गैर फितरी तरीके हैं, क्योंकि फिल्में देख देख के, क्योंकि वो जो फिल्में बनाई जाती हैं उन फिल्में बनाने के ऑब्जेक्टिव बहुत डिफरेंट होते हैं। जो तरीके उन फिल्मों में सिखाए जाते हैं, आज हमारे माशरे का अलमिया ये है कि बाप अपने बेटे के साथ बैठ के बारिश वाले गानों की फिल्में देख लेगा कि फैमिली मूवी है, लेकिन उस बेटे को ये इसकी बातें नहीं कर सकता। यानी हमारा बाप, आप लोगों के अब्बा आपसे बैठ के डिस्कस नहीं कर सकते कि बेटा वो चूंकि तुम्हें एहतलाम हो गया था तो तुमने अब क्या करना है, शर्मिंदा फिरते फिरेंगे। जब शादी की उम्र पहुंचती है तो वालदैन शादी की तैयारियां क्या कर रहे होते हैं, शॉपिंग करना। ना बाप बेटे को बिठा के समझाता है, ना माँ बेटी को बिठा के समझाती है। अब ऐसे में उनका गाइड कौन है? गंदी फिल्में। अब जब उन गंदी फिल्मों को देखेंगे तो उनमें गैर फितरी चीज़ें हैं, उन गैर फितरी चीज़ों को देख के सीखेंगे। तो जिस इंसान की आप बात कर रहे हैं कि उसमें गैर फितरी जज्बे पैदा हो रहे हैं, यकीनन कहीं से ही इन हुआ होगा, पैदाइशी मुझे नहीं लगता कि होगा। अब जहां हो गया उसमें जज्बा पैदा, अब अल्लाह ताला ने माशरे का एक निज़ाम बनाया है, उसका कोई भाई होगा, कोई बाप होगा, कोई माँ होगी, उनका रोल आएगा अब कि वो उसकी इसलाह के लिए क्या करते हैं, वो उस पर कंट्रोल रखने के लिए क्या करते हैं, फिर उनका भी रोल आना शुरू हो जाएगा। और जो गुनाहगार लोग होते हैं उनके दिल के अंदर भी कहीं ना कहीं कुछ खटक रहा होता है, उनको सिग्नल जा रहे होते हैं। तो वो जो इंसान जो भी ये बात कर रहा है उसको सिग्नल जाते होंगे, उसको गुनाह के बाद एक बेचैनी होती होगी, उसको एक ख़राबी लगती होगी मैंने क्या किया है। आप लोग अपनी ज़िंदगी में जो बड़े बड़े गंदे गंदे गुनाह हैं, जब भी कभी उससे गुजरे होंगे, उसके बाद एक एक शर्मिंदगी हुई होगी, मैंने क्या किया है, ये होता है। तो उसको भी शायद इस तरह यकीनन इस तरह के सिग्नल मिले होंगे। तो अगर वो उन सिग्नल्स को भी नहीं सुन रहा तो फिर तो वो गुनाहों की तरफ जा रहा है।
और इसमें आपको करने, आपका क्या काम है डिपेंड करेगा कि आपका ताल्लुक क्या है। आप किस हद तक मेजर्स ले सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपका उसके घर में कितना इन्फ्लुएंस है।
समझाया क्या जा सकता समझाया।
देखिए, समझाया तो ये हक की बात ही जा सकती है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम में <clears throat> जब ये हमजिन्स परस्ती की खा, खामी आई थी, बीमारी आई थी, तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उनको समझाते थे कि भाई अल्लाह ने मेरे कौम की औरतें तुम्हारे लिए हलाल की हैं। वो उनको समझाते थे, वो नहीं मानते थे। फिर फरिश्ते आ गए अजाब लेके। और तो और <laughs> मतलब सीन तो मज़े का ही है, वो फरिश्ते जो आए थे वो खूबसूरत जवानों की शक्ल में आए थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर में जो अजाब देने वाले फरिश्ते आए वो खूबसूरत जवानों की शक्ल में आए थे। अब वो जो सारे इलाके वाले थे <laughs> वो आ गए उनके घर के बाहर कि इनको भेजो बाहर हमारे पास। तो वो फिर उन फरिश्तों ने कहा कि आप परेशान ना हो, हमें अल्लाह ने अजाब के लिए भेजा। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम तो उनको समझाते थे, तो समझाया जा सकता है। और वही बता रहा हूँ ना कि इसमें उस शख्स के करीबी लोगों का रोल आएगा कि वो क्या स्टेप्स लेते हैं। अगर एक बच्चा ना पढ़ता हो तो घर वाले को स्टेप्स लेते होंगे कि नहीं?
जी सर।
लेते हैं ना स्टेप्स। वो ये तो नहीं कह के छोड़ते इसकी अपनी ज़िंदगी। तो फिर दुनिया की ज़िंदगी की तो फिक्र कर लेते हैं, हम स्टेप्स लेने को तैयार होते हैं, पता नहीं किस किस साइकेट्रिस्ट के पास जा रहे हैं, कौन कौन सी ट्यूशन लगवा रहे हैं। लेकिन एक बच्चा जो दीन से निकलता जा रहा है और उसके वालिदैन इसमें मैयर नहीं ले रहे कि भाई वो अच्छे बुरे को खुद समझता है। दीन के मामले में हमारे अक्सर घरों के बड़ों का ये मिजाज होता है कि बस उसको सख्ती नहीं करता मैं, बस उसको अच्छा बुरा बता दिया है। तो फिर ऐसा करो, अपने बेटे को बताओ कि बेटा पढ़ना चाहिए, अच्छी बात है, फिर छित्तर ना मारा करो जब वो ना पढ़े, क्योंकि उसको अच्छे बुरे का बता दिया है ना, फिर क्यों रोकते हैं उसको। तो इसमें मेरा मशवरा यही है कि उसके घर वालों का इसमें रोल आएगा, जो एक्सपर्ट से पूछें, इसकी फ़िक्र करें। सबसे ज़रूरी चीज़ दुआ है इसमें कि उसके लिए दुआ किया करें, उसके जितने करीबी लोग हैं उसके लिए दुआ किया करें, और उसके अलावा जो जो एक्सपर्ट, रेलिवेंट एक्सपर्ट से पूछ के उनको मेजर्स लेने पड़ेंगे।
सर आपने ये एक तकवा की बात बताई है ना कि अगर वो इस तरह अपने आप को रोक रहे हैं इन चीज़ों से। तो सर अगर मैं अपनी एग्जांपल आपको बताऊँ कि मैं सुबह जब
अच्छा, मैं इसमें आपको यही रोकता हूँ कि अपने गुनाह जो है ना वो शेयर ना किया करें, अपने गुनाह शेयर ना किया करें। जब ज़माना जाहिलियत था <clears throat> तो उस वक्त अरबों की जो बुराइयाँ बताई जाती हैं तो उनमें एक बुराइयाँ ये भी हैं कि वो जो अपने गुनाह करते थे वो फ़ख्र से आके शेयर करते थे, तो अपने गुनाह शेयर ना किया करें। जी।
सर ये अगर रात को अगर अकेलापन है Tanhaai है तो सर उसमें भी अगर हम इतने बिजी हैं कि हमारे लेक्चर्स पेंडिंग है अगर हम सी ए स्टूडेंट की एग्जांपल ले रहे हैं तो सर ये रात के तीन तीन बजे तक लेक्चर ही बड़ी मुश्किल ख़त्म होते हैं फिर असाइनमेंट का भी टाइम। सर अब ये तकवा में आ रहा है ये हम इससे रुक रहे हैं या मेडिकली मसला है हमें?
नहीं नहीं, मुझे अच्छा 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 ठीक है, सही है।
कोई चीज़ की ख्वाहिश नहीं है।
देखें, <clears throat> जो, नहीं नहीं, सवाल बिल्कुल ठीक है, मैं सवाल दोहरा देता हूँ। सवाल ये है कि जब आप सीए के स्टूडेंट्स हैं और आप पढ़ाई में बहुत इन्वॉल्व हैं, ख़ास तौर पे जब आपको पढ़ाई की फ़िक्र है, आप रोज़ का रोज़ काम ख़त्म करना चाह रहे हैं, एग्ज़ाम्स की तैयारी करना चाह रहे हैं। अच्छा लंबी होगी बात ज़्यादा। मैं <laughs> तो आ, आप पढ़ाई में जब मसरूफ़ हैं तो उस मौके पे ये जो जज्बात हैं, जो जिस्मानी ज़रूरत है, ये उस वक्त डोमिनेट नहीं कर रही। तो हाँ ठीक है, ये, लेकिन ये वक्ती चीज़ होगी। जब आप उस प्रेशर से हटेंगे और फिर जब अकेले होंगे रात में, फिर जज्बा बढ़ेगा।
टेंशन की वजह से I think वो टेंशन की वजह से नहीं ये डिज़ायर आती।
हैं जी?
टेंशन की वजह से
हाँ ये भी ये भी रीज़न है। तो आ, लेकिन इसमें आपका पॉइंट इसमें अगर आपका पॉइंट ये है कि
मतलब ये तकवा है कि हमारे लिए
नहीं नहीं क्योंकि आपको अगर इस तरफ इन ख्वाहिशात की तरफ ध्यान नहीं जा रहा तो ये आप खुद फैसला कर सकते हैं कि वो किस लिए नहीं जा रहा। वो पढ़ाई की फ़िक्र से नहीं जा रहा या अल्लाह की फ़िक्र से नहीं जा रहा। अगर अल्लाह की फ़िक्र से नहीं जा रहा तो तकवा है। अगर पढ़ाई की फ़िक्र से नहीं जा रहा तो तकवे वाली इसमें तो कोई बात नहीं। यानी एक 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 शख्स है जो जेल में है, बंद है जेल में तो वो बाहर निकल के चोरी डकैती नहीं कर पा रहा तो उसको मुत्तकी तो नहीं कहेंगे ना। तो स्टूडेंट अपनी पढ़ाई की जेल में ऐसा कैद हो गया, अपनी पढ़ाई की जेल में ऐसा कैद हो गया कि वो बाहर निकलेगा तो इधर उधर देखेगा ना, तो वो मुत्तकी नहीं है, वो तो पढ़ाई में मसरूफ़ है। लेकिन ये अच्छी बात इस लिहाज से, बड़े बूढ़े कहा करते थे कि बच्चों को ना खेल कूद में इन्वॉल्व करना चाहिए। इससे ये होता है कि जो जो जवान खेल में मसरूफ़ होते हैं ना, फिर वो इन कामों में कम आते हैं। तो वो भी हो सकते हैं, खेल कूद है, जिम है, कोई भी एक्टिविटीज़ हैं, हेल्दी एक्टिविटीज़ हैं, पढ़ाई भी उनमें एक एक्टिविटी है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि जो पढ़ने वाले लोग होते हैं उनमें ये मसाइल निस्बतन कम होते हैं, उन लोगों की निस्बत जो बिल्कुल छड़े छाँट आवारा कर दें, उनमें ये मसाइल ज़्यादा हैं। तो आपकी पढ़ाई इसमें हेल्प कर रही है। अब उसमें वो तकवा है, वो ऐड हो सकता है कि अल्लाह ताला मैं मैं इन चीज़ों से ना बचना चाहता हूँ। अब आप उसकी वजह से और एक्टिविटीज़ में एंगेज हैं तो ठीक है, फिर ये तकवा भी आना शुरू हो जाएगा। जी,
सर आपने कहा कि जो हम पास्ट में अपना नुकसान कर बैठे हैं आपने उस पर रूहान जो रूह का मसला था वो तो आपने बता दिया कि इंसान तौबा कर ले और तकवा इख्तियार कर ले तो जो जिस्म का नुकसान हुआ वो।
वो तो हो गया, वो तो हुआ है। यानी अगर सवाल ये है कि पास्ट बहुत गुनाहों में गुजारा और उसकी वजह से जो जिस्म को नुकसान होने थे वो हुए, अब इंसान जब तौबा कर लेगा तो उससे तौबा करने से गुनाह सब धुल गए, बिल्कुल साफ, और अल्लाह की रहमत अगर इस पे ज़्यादा जोश में आती है तो वो अल्लाह गुनाहों को नेकी में बदल देते हैं। ये भी स्कीम मौजूद है, सिर्फ गुनाह साफ नहीं होते, अल्लाह की रहमत हो तो नेकी में बदल जाते हैं वो। तो ये सवाब, गुनाह, अमाल, आखिरत, ये उससे रिलेटेड है। लेकिन जो जिस्म का सत्यानाश हो गया वो तो हो गया। यानी अगर किसी ने अपना हाथ काट लिया है और उसके बाद वो तौबा करता है तो हाथ नहीं निकल आएगा, हाथ तो गया। तो जो जिस्म को नुकसान पहुंच गए हैं वो तो पहुंच गए हैं। हाँ, उसमें चूंकि तौबा कर ली और अल्लाह ताला की तरफ रागिब हो गए तो फिर बरकतों की वजह से, खाने पीने में फ़ायदों की वजह से उसके फिर असरात पड़ने शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर हाथ कट गया तो वो कट चुका हुआ है, नया हाथ नहीं निकल आएगा। तो इसलिए जो जिस्म को नुकसान पहुंच चुके हुए हैं वो रिवाइव नहीं बहरहाल हो जाते, उनका असर तो रहता है। लेकिन आ, वो असर अल्लाह ताला की मेहरबानी है, वो कम भी हो सकता है, रिड्यूस हो सकता है। जी।
सर जब इंसान तौबा करता है और उस पर एक्शंस भी लेता है जी ये मैं काम दोबारा नहीं करूँगा तो वो तौबा पे रिटेन नहीं कर पाता एक्शंस लेने के बाद तो उसके बाद जब वो तौबा की जो स्ट्रीक होती है वो टूट जाती है अगर तो उसके बाद।
एक हदीस का मफहूम है कि उसमें तीन, अच्छा क्वेश्चन दोहरा देता हूँ। क्वेश्चन ये है कि एक सच्चे दिल से तौबा की एक इंसान ने, तौबा करने के बाद उस पर उसने पूरे मेज़र पूरे लिए, लेकिन उसके बाद फिर गुनाहों में उतर गया, तो फिर अब क्या होगा? क्या अटेम्प्ट्स ख़त्म हो जाएंगी या एक्सपायर हो जाएंगी? <clears throat> एक हदीस का मफहूम है, उसमें तीन दफ़ा का जिक्र था कि फिर गुनाह करते हैं, फिर तौबा करते हैं, फिर माफ़ कर देते हैं। ये तो वैसे उस जिक्र तीन दफ़ा का था, लेकिन अगर इंसान कोई सत्तर हज़ार दफ़ा भी गुनाह तौबा तोड़ता है और उसके बाद तौबा करता है, कबूल होगी। लेकिन देखना पड़ेगा कि क्या वो वाकई तौबा है। जैसे स्टेप्स पूरे लिए, नीयत भी पूरी थी, डाटा शाटा सब डिलीट कर दिया, लेकिन जज्बात तो बहरहाल इंसान के कमज़ोर तो है ना, फिर से उसके असरात उस पर इफेक्ट हुए, दोस्तों की तरफ से ख़राबियाँ आई, वो फिर से गुनाह में उतर गया, फिर तौबा कर ले, फिर साफ़ हो जाएगा सब, कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर कोई इस नीयत से गुनाह पे गुनाह कर रहा है कि खैर है तौबा करके साफ़ तो हो ही जाएगा, तो वो तौबा की शराइत ही पूरी नहीं कर पा रहा। तौबा करना और दिल में ये रखना कि मैंने करना तो दोबारा है, तो फिर वो तौबा नहीं हो रही है। लेकिन तौबा करना, सारे स्टेप्स पूरे करना, उसके बाद फिर से गुनाह में गिर जाना, कोई मसला नहीं, फिर तौबा, फिर तौबा कर ले। हाँ, इसमें एक चीज़ सोचने वाली ज़रूर है, एक इम्पेयरमेंट टेस्टिंग करनी पड़ेगी कि ऐसा क्या हो रहा है कि बार बार तौबा टूट रही है, इस पे गौर करना पड़ेगा। यकीनन हमने मेज़र्स फिर ठीक नहीं लिए हुए, हम अब भी उन लोगों से मिल रहे हैं जो हमें गुनाहों की तरफ लेके जाते थे, फिर इस पर सोचना पड़ेगा। जब वो भी स्टेप्स ले लेंगे फिर तौबा टूटने के चांसेस कम होने शुरू हो जाएंगे, फिर टूट जाएगी, फिर तौबा कर लें, फिर मेज़र्स लेना शुरू कर दें। तो इसकी कोई लिमिट नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से कोई फुल स्टॉप नहीं आएगा कि बस ने सारे अपने रिव्यू के चांसेस ख़त्म कर दिए, ये नहीं होगा। ये जब तक इंसान की ज़िंदगी है, जब तक मौत का फरिश्ता नहीं पहुंच गया, उस वक्त तक तौबा का दरवाज़ा खुला है, चाहे वो उसकी पंद्रह हज़ारवीं तौबा ही क्यों ना हो।
हो बहरहाल प्रॉपर तौबा। Number of attempts limit matter नहीं करते, वो लिमिटेड अटेम्प्ट्स नहीं है। जी।
सर जो आपने रिलेशनशिप के बारे में बात की है तो उसको ख़त्म करने के बारे में कुछ बातें अगर आप बता
देखें, ये तो केस टू केस वेरी करता है, जैसे
नहीं जैसे ज़्यादा ख़त्म करते हुए दिल में आता है ना यार क्या सोचेगी बेवफा सोचे इस बारे में थोड़ा सा गाइड कर दें कि किस तरह
हाँ तो वही बता रहा हूँ ना, वही बता रहा हूँ। अच्छा चलें, अगर एक बच्चा है, उसको कोई बीमारी है और उसकी सर्जरी बड़ी ज़रूरी है, एक बच्चा है बहुत तकलीफ़ में है, उसकी सर्जरी बहुत ज़रूरी है। सवाल ये है कि अगर किसी लड़की से ताल्लुक़ है और उस ताल्लुक़ को ख़त्म करना है तो फिर ताल्लुक़ ख़त्म करेंगे तो उस बेचारी का दिल टूट जाएगा, तकलीफ़ में होगी, बेचारी कैसे ज़िंदगी गुजारेगी, तो एक एहसास ये होगा।
ये ऐसा दिल में ख्याल आता है।
इस वजह से ताल्लुक़ नहीं ख़त्म करते, क्योंकि अल्लाह उसको दुख तो नहीं दे सकते।
यही दिल में ख्याल आता है।
तो अगर कोई बच्चा हमारा अपना आप तो खैर अभी इस बात को इमेजिन नहीं कर सकते, चलें कोई छोटा बहन भाई हो सकता है जिसके साथ बहुत मोहब्बत वाला ताल्लुक़ है, भतीजा भांजा हो सकता है, वो बहुत शदीद तकलीफ़ में है, बहुत तकलीफ़ में है, उसको कोई बहुत सख्त किस्म की बीमारी है, डॉक्टर ने सर्जरी रिकमेंड की है और सर्जरी भी बड़ी ठीक ठाक किस्म की सर्जरी है, बहुत काटा पीटा इन्वॉल्व है, उसकी सर्जरी की तरफ जाएंगे या नहीं जाएंगे? लेकिन उसको दर्द होगी तो कट लगेगा,
दूसरी दर्द है ना उसको हो रही है वो ज़्यादा।
हैं? नहीं, लेकिन बहरहाल उसको दर्द होगी,
अल्टीमेटली तो उसी के लिए है।
लेकिन बहरहाल कटने की दर्द तो होगी।
ठीक होने के बाद।
तो अब वहां पर ना आप दोनों पिक्चर्स देख रहे होंगे, आप कहेंगे कि वो जो सर्जरी ना करवाने की तकलीफ है वो ज्यादा है और लाइफ लॉन्ग है, सर्जरी की तकलीफ थोड़ी देर की है। कंपैरिजन करेंगे तो सर्जरी की तकलीफ को प्रेफर करेंगे। तो जिस लड़की से ताल्लुक तोड़ने में तकलीफ नजर आ रही है, कंटिन्यू रखने में ज्यादा बड़ी तकलीफ है, क्योंकि अगर कंटिन्यू रहेगा तो आप भी, और मतलब आप नहीं वैसे कह रहा हूं, वो लड़की भी अपने फ्यूचर के बारे में मुखलिस नहीं हो सकेंगे, क्योंकि जज्बात इन्वॉल्व है ना। कल को शादी नहीं होगी आप लोगों की, उन दो लोगों की, लड़के के कहीं और शादी हो जाएगी, लड़की के कहीं और हो जाएगी, उन के उन शादी के रिलेशंस के अंदर नुकसान आने शुरू हो जाएंगे। और शादी होने के बाद भी ऐसे हमारी सोसाइटी के अंदर वाक़यात मौजूद हैं कि शादी हो गई लेकिन पुराने के साथ ताल्लुक़ ऐसा स्ट्रांग था कि गुनाह में मज़ीद इन्वॉल्व रहे और अपने शौहर को ही मार दिया या घर से भाग गए। ऐसे हमारे किस्से हैं हमारे माशरे के अंदर, भरे पड़े हैं माशरे के किस्से। तो इसलिए वो ज़्यादा बड़ा नुकसान है। अभी ख़त्म करके तकलीफ़ छोटी तकलीफ़ होगी, कंटिन्यू रख के तकलीफ़ ज़्यादा तकलीफ़ होगी। तो इसलिए, लेकिन फिर भी फिर भी अगर कोई ऐसी सिचुएशन में फंसा हुआ है कि वो लड़की बिल्कुल ही मेंटल हो चुकी हुई है और घर में भी आना जाना है और इस पोजीशन में है कि इधर आपने कट ऑफ किया, उधर उसने आपके घर आ जाना है, <laughs> घर वालों को बता देना है। अब अगर इस तरह के मामलात हैं तो उसको फिर टैक्टफुली हैंडल करना पड़ेगा और ये रेलेवेंट एक्सपर्ट से राय लेनी पड़ेगी। नहीं, देखें, ये मैं सीरियस बात है कि कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जिनका इमीडिएट हल करना और बहुत ही मतलब जलादी किस्म का एक्ट करना ज़्यादा ख़राबियों की तरफ ले जा सकता है। जैसे अगर मिसाल के तौर पे एक लड़की की वालदा ने लड़की के बारे में अपने शौहर से काफ़ी झूठ बोले हुए हैं, या किसी बीवी ने अपने शौहर से बहुत झूठ बोले हुए हैं, उन झूठों की नौयत डिफरेंट थी, बहुत बड़ी शायद नहीं थी, लेकिन अगर अभी फ़ौरन के फ़ौरन सच बता दिया तो तलाक भी हो सकती है, बहुत हाइपर किस्म का रिएक्शन आ सकता है। तो इसमें समझदारी इसमें होती है कि इसको तरीके से हैंडल किया जाए। तो इसलिए हर मसले का ना हल उस मसले पे डिपेंड करता है। जनरल हल ये है, जनरल कि फ़ौरन कट ऑफ करें, ये जनरल हल है। लेकिन अगर कोई और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव मसला है तो वो खुद अपने तौर पे अगर आप डिसाइड करेंगे कि नहीं ज़रा आस्ता आस्ता करूँगा, तो ये शैतान का, शैतान कहता है अच्छा तू ठहरना ज़रा, बस तू इन, इन टच तो रहो ना, बाकी मैं संभाल लूँगा बाद में। तो ये फिर वो वाला जज्बा आ जाएगा। तो इसमें कोई रेलिवेंट एक्सपर्ट इन्वॉल्व करना पड़ेगा, जो कोई फैमिली मेम्बर भी हो सकता है, कोई और भी इन्फ्लुएंशियल पर्सन हो सकता है। ये केस टू केस वेरी करेगा। जनरल मशवरा इमीडिएट कट ऑफ है, इमीडिएट। लेकिन कुछ ना कुछ मसले ऐसे सेंसिटिव हो सकते हैं कि उसमें किसी एक्सपर्ट को इन्वॉल्व करना पड़ता है। जी, और कि बस
सर एक है। तो जैसा कि आपने सर आज इनिशिएट किया है इस टॉपिक को तो जनरली हमारे माशरे में इस टॉपिक को इनिशिएट नहीं किया जाता, यानी कि हमारे मसाजिद में ये मामला डिस्कस नहीं होते, हमारे पेरेंट्स हमें नहीं ऐसे बताते मोस्टली बहुत कम होते हैं, कम होते हैं।
बहुत लंबी हो गई बात। हाँ जी, मसाजिद में होते हैं, होते हैं। खैर चलें सवाल करें पूरा।
और हमारे पेरेंट्स और जब ये ख्वाहिशात बढ़ रही होती हैं, यानी कि पैदा हो रही होती हैं मैट्रिक के दौर में या उससे पहले, तो टीचर्स भी इसे नहीं लिफ्ट करवाते हैं और पेरेंट्स वगैरह भी नहीं झिझकते हैं। तो एज हम जब देखते हैं ख़ुद को, हमारे छोटे भाई हैं या जब हम होंगे, हमारे बच्चे होंगे, तो हमें किस स्टेज से इसे इनिशिएट करना चाहिए कि हम अपने सबॉर्डिनेट्स को कब से करना चाहिए?
बिल्कुल करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। सवाल ये है स्टूडेंट का कि हम जिस माहौल में पले बड़े हैं, हमारे वालिदैन, हमारे असातिज़ा, हमारे बड़े इन टॉपिक्स पे बात नहीं करते थे, अवॉइड करते थे। जैसे मैं अगर अपनी अपनी जवानी का वक्त याद करूं तो जब भी कभी ये एहतलाम का फ़ेज़ हुआ होगा, मैंने कभी जाके अब्बा को नहीं बताया होगा मैंने उठा के शलवार कहीं जाके कोने में या तो खुद धो ली होगी या वॉशिंग मशीन में डाल दी होगी, किसी से पूछा नहीं होगा। तो और ना ही बड़े बताएंगे, हालांकि बड़ों को पता है कि जिस फेज़ में ये गुजर रहा है इस फेज़ में हुआ होगा। और इंसान की फिजिकल चेंजेस आनी शुरू हो जाती हैं, आवाज़ बदलनी शुरू हो जाती है, चेहरे के फीचर्स बदलने शुरू हो जाते हैं। वालदैन को चाहिए उस मौके के ऊपर, अक्सर वालदाएँ तो बेटियों के साथ मामला करती हैं, लेकिन बड़ों में, मर्दों में देखा गया कि वो अपने बेटों को नहीं बात कर रहे होते, तो करना चाहिए। आप जब इस फेज़ में जाएंगे आप सारे ज़रूर करिएगा जो जो बात सुन रहे हैं, और आपका जहाँ जहाँ भी इन्फ्लुएंस चल सकता है, जैसे आपके छोटे भाई हैं उनको ज़रूर गाइड करें, क्योंकि हम नहीं बताएंगे तो फिर उनको फिल्में बताएंगी, और फिल्में वो बताएंगी जिसके लिए वो मसाला बेचना चाहते हैं। तो इसलिए इस पे अच्छा, इसका इसका मतलब ये नहीं होता कि तीसरी क्लास के बच्चे को नॉलेज देना शुरू कर दे, नहीं। ये हाँ, क्योंकि हर चीज़ का ना एक वक्त है, हर चीज़ का एक वक्त है। तो इसको बहुत ही इसको बहुत ही हिकमत और बसीरत के साथ हैंडल करना पड़ेगा। अगर आप लोगों के छोटे भाई छोटे भाई भतीजे आप लोगों के इन्फ्लुएंस में हैं, या जो भी अगर वीडियो भी देख रहे हैं, बाप हैं, उनके बेटे इस पोजीशन में हैं, तो ये एज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी सेंसिटिव होती है कि इसमें अगर अपने साथ लगा के ना रखा गया तो फिर बहकने के बहुत चांसेस होते हैं, बहुत चांसेस होते हैं। तो इसलिए आप भी जब इस स्टेज तक पहुँचें तो इसका टारगेट रखें कि अपने जो छोटे जो इस उम्र तक जब पहुँचेंगे तो आपकी गाइडेंस सपोर्ट उनको अवेलेबल होनी चाहिए, ये बिल्कुल होना चाहिए। और मेरे लिए एज अ टीचर काफ़ी मुश्किल भी था ये बात करना, लेकिन जो जिस्मानी ज़रूरियात और जिनसे माशरे में ख़राबियाँ फैलने का मसला होता है, जब हमारा दीन नहीं शर्माता इस पे बात करने पे, क्योंकि ज़रूरी बात है ना, ज़रूरी बात है, तो फिर हम शर्माते रह जाएंगे। एक है कि किसी बात के करने से ना शर्माना, ये एक अलग बात है, और बेहयाइयों की तरह करते रहना एक अलग बात है। ये दो डिफरेंट डिफरेंट बातें हैं। तो इसलिए ये जिस्म की जो ज़रूरतें हैं इन पे बिल्कुल जो भी रेलेवेंट लोग हों उनको पूरी तरह गाइड करना चाहिए, अपने छोटों को बिल्कुल करना चाहिए। एक सवाल बस आखिरी, चलें यही आखिरी था, चलें ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़।